सोचो कि एक ऐसी दुनिया जहां पे हर वक्त वॉर ये सब चल रहा है और इस दुनिया में सेवन ऐसे सोल्जर्स हैं जिन लोग के पास अनबिलीवेबल पावर्स है। इतने पावरफुल है ये लोग कि इन लोग को लिटरली मारना इम्पॉसिबल है और ये सातों लोग इस किंगडम के हीरोज की तरह रहते हैं, लेकिन कुछ प्रॉब्लम की वजह से अब ये लोग अपने किंगडम से दूर बच के भाग रहे हैं। तो ये लोग अब क्या करेंगे? यहाँ पे एक वॉर चल रहा है और इनके खुद के किंगडम के लोग इनको ढूंढ रहे हैं मारने के लिए, बट इन लोगों को उनके ऊपर हमला नहीं करना। यही स्टोरी है हमारे आज के इस वीडियो की। तो चलिए देखते हैं। वीडियो की शुरुआत में हमें दिखाते हैं कि एक बड़े से किंगडम में हर जगह तोड़ फोड़ मची होती है, बिल्डिंग टूटी होती है और हर एक चीज टूट फूट के गिरा होता है। तभी एक सोल्जर यहाँ पे चल के जा रहा होता है, उसको एक अंकल बुलाते हैं और बोलते हैं कि बेटा यहाँ पे आओ, तुम्हें भी एक होली नाइट बनना है, है ना? तो वो कहता है कि नहीं सर, मेरे को नहीं लगता कि मैं होली नाइट बन सकता हूँ। तभी वो कहते हैं कि अगर तुम्हें होली नाइट का अप्रेंटिस बनना है तो देखो तुम्हें ये सब करना पड़ेगा। और उसके सामने हमें दिखते हैं बहुत सारे लोगों की पड़ी हुई बॉडीज। ये देख के ये बंदा बहुत टेंशन में आता है और वो कहता है कि मैं ऐसा नहीं कर सकता। उसके बाद हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि पुराने जमाने में सात सुपर ह्यूमन लोग थे जो लोग इस वर्ल्ड में आए थे इसको बचाने के लिए। इस वर्ल्ड में मॉन्स्टर्स होते हैं, बहुत सारे मैजिक होते हैं और ऐसी बहुत सारी चीजें होती है। इन सात होली नाइट्स का नाम था seven deadly sins और इन लोग के पास अपने अपने स्पेशल ताकत थे और आज ये लोग फरार हैं। वेल, इसके बाद हमें दिखाते हैं कि एक थका हुआ नाइट चल चल के जाता है एक कैफे के पास और उस कैफे के अंदर सब लोग मस्त जूस पी रहे होते हैं और जो कैफे का मेन लीडर होता है वो होता है एक येलो बाल वाला छोटा बच्चा जिसके पीठ पे एक तलवार होती है। सब लोग इससे बात कर रहे होते हैं, इसके खाना खा रहे होते हैं और यहाँ पे मस्त टाइम पास कर रहे होते हैं। बट खाने का टेस्ट किसी को भी अच्छा नहीं लगता। यार येलो बॉय बोलते हैं अरे ये क्या हुआ, तुम लोग को हमारा खाना पसंद नहीं आया? तो ये लोग बोलते हैं नहीं। फिर ये लोग देखते हैं येलो बॉय के पीछे एक तलवार होती है जो देख के लोग उसके ऊपर हमला नहीं करते। उतने में यहाँ पे आता है एक पिंक कलर का पिगी जो कि यहाँ पे आके बातें करते करते सब गिरा हुआ खाना खा लेता है। I mean bro, इस पिगी के तो मजे हैं भाई। और ये पूरे पूरे एरिया को क्लीन साफ करके निकल लेता है। फिर सब लोग यहाँ पे बैठे होते हैं। उतने में एक बंदा यहाँ पे भाग भाग के आता है और कहता है कि मैंने मेरी आंखों से देखा कि एक रस्टी नाइट यहाँ पे आ रहा है जो कि seven deadly sins में से एक हुआ, क्योंकि वो लोग दस साल पहले यहाँ से भाग चुके थे। और यहाँ पे सब लोग बैठ के उसी की बात कर रहे होते हैं। लोग यहाँ पे मजे से बातें कर रहे होते हैं। तभी हमें दिखाते हैं कि सात सिंस कौन कौन है। उसमें से एक का नाम होता है एस्कनोर, एक का नाम होता है मेलियोडस, एक का नाम होता है डियान, एक का नाम होता है गंथर और एक का नाम होता है मर्लिन। बाकी दो लोग के नाम इस वक्त छुपे हुए रहते हैं। बट छठवें का नाम होता है King और सातवें का नाम होता है बान। ये King हमारा one piece I mean one punch man वाला King नहीं है, तो उसका टेंशन मत लो। एक एक करके हमें सबका चेहरा यहाँ पे दिखाते हैं ये लोग और सब लोग बहुत ज्यादा ज्यादा बैडएस दिखते हैं। सबसे ज्यादा बैडएस तो हमारा मेलियोडस दिख रहा होता है और डियान भी बहुत क्यूट दिख रही होती है। लोग यहाँ पे जूस वूस पी के बैठे होते हैं, बातें बातें कर रहे होते हैं कि उतने में लोग कहते हैं कि अगर ये लोग अभी भी जिंदा होंगे seven deadly sins जो कि दस साल पहले भाग चुके हैं, तो ये लोग तो बुढ़े हो गए होंगे ना। इतने में इनके डोर पे ठक ठक होती है और अंदर एंट्री मारता है एक नाइट जो कि एक रस्टी आर्मर में होता है। उसको यहाँ पे देख के भाई सब लोग को टेंशन आता है। वो लोग कहते हैं अरे भाई seven deadly sins का बंदा यहाँ पे आ गया, ऐसा बोल के सब लोग यहाँ से भके निकल लेते हैं। बाय the way अगर वीडियो में मजा आ रहा है तो सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि तुम्हारा पुराना sasbekt वापस आ चुका है। अब से तुम लोग को हमेशा एक एक घंटे के वीडियोस मिलते रहेंगे सेम स्केड्यूल पे, एक दिन छोड़ के एक दिन एक एक घंटे के वीडियोस आते रहेंगे। और एक चीज, मैंने मेरे गेमिंग चैनल पे भी स्ट्रीम करना अभी से स्टार्ट कर दिया है, तो आप लोग उसको सब्सक्राइब करो, मैंने उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। और आप लोग मेरे डिस्कॉर्ड को भी ज्वाइन कर सकते हो, उसका भी लिंक मैंने डिस्कॉर्ड में आई मीन डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। तो फटाक से जाओ और मेरे गेमिंग चैनल को सब्सक्राइब करो और तो और मेरे डिस्कॉर्ड को ज्वाइन करो। अब बढ़ते हैं अपने वीडियो की तरफ। इसके बाद मेलोडस इस बंदे से पूछता है कि तुम कौन हो, तुम यहाँ पे क्यों और क्या करने के लिए आए हो। तो उसी वक्त ये नाइट नीचे गिरता है और हमें मालूम पड़ता है कि इसके अंदर होती है एक सुंदर सी लड़की जो अपने एक आंख को छुपा रही होती है। मेलोडस जाता है इस लड़की को बेड पर सुलाता है और बोलता है कि अब मुझे चेक करना कि ये इतनी ठीक है कि नहीं। वो बोलता है कि हाँ ये लड़की है क्योंकि इसकी बॉडी एकदम लड़की की जैसी है, और वो कुछ अंड चीज करता है जो कि मैं आपको नहीं दिखा सकता। ये लड़की उठती है और बोलती है sir thank you so much कि आपने मेरा ध्यान रखा। आई मीन यहाँ पे तो मेलोडस के मजे हो गए थे, पर ठीक है। उसके बाद वो पूछता है कि तुम यहाँ पे क्या कर रही हो, तुम यहाँ पे क्या करने आई हो। तो वो कहती है कि अ, मैं असल में यहाँ पे ऐसी घूम रही थी और मैं हूँ कहाँ पे। तो वो कहता है कि तुम मेरे शॉप में हो और मैं इस शॉप का ओनर हूँ। फिर उसी वक्त मेलोडस अपने पीठ पे से अपनी तलवार निकालता है और इसको दिखाता है, कहता है कि देखो ये टूटी फूटी तलवार है, इसका तुम टेंशन मत लो, इसका सिर्फ हैंडल है मेरे पास। तो ये देख के बंदी कहती है कि अच्छा ऐसी बात है। फिर वो जाती है हमारे पिग के पास और उसको हक करके कहती है कि वाह यहाँ पे तुम्हारे पास तो बोलने वाला पिग है, ये कितनी अच्छी बात है। फिर उसे भूख लगी होती तो हमारा लड़का उसको मस्त खाना खिलाता है और बोलता है कि तुम ये खाना खाओ और मजे लो। यहाँ पे खाना खाती है और सबको लगता है कि इसको खाना बहुत बेकार लगा, लेकिन पता नहीं कैसे इसको खाना खाने के बाद रोने को आता है। कहती है कि इतना टेस्टी खाना मैंने कभी नहीं खाया, थैंक यू सो मच. ये देख के हमारे येलो बॉय बोलता है कि हैं ये बंदी पागल है। तभी ये बंदी बोलती है कि मैं असल में seven deadly sins को ढूंढ रही थी। सब लोग कहते हैं वो लोग विलन है, लेकिन वो लोग विलन नहीं है। इतने में यहाँ पे आते हैं होली नाइट्स के लोग जो कि यहाँ पे आके इनको रोकते हैं, कहते हैं कि ओए हमको खबर मिलेगी यहाँ पे seven deadly sins का एक बंदा है, हमें उसे आके पकड़ना है। ये देख के हमारे हीरोज कहते हैं अब हम क्या करें। बाहर ये सब गार्ड्स खड़े होते हैं, बोलते हैं तुम फटाक से उस बंदे को बाहर निकलो वरना हम लोग दरवाजा तोड़ देंगे। मीनवाइल यहाँ पे लोग कहते हैं कि सर seven deadly sins के लोग तो वैसे भी एग्जिस्ट नहीं करते, हम क्यों ही यहाँ पे टेंशन ले रही है। मोटे नाक वाला बंदा जो कि अपने नाक से पेड़ तोड़ता है, देखो भाई इसकी नाक एकदम लाल हो चुकी है, लिटरली वुडपेकर है ये बंदा। उसके बाद हमारा मेलोडस फटाक से गेट खोलते और बोलते हैं कि तुम इसकी बात कर रहे हो जो कि यहाँ पे ये आर्मर बिर्मर पहन के आए, ये तो मेरा पिगी है। पिगी को देख के सब लोग बोलते हैं कि हैं ऐसा कैसे हो सकता है। उतने में हमारी ये गधी सी लड़की पीछे के दरवाजे से बच के भागने लगती है, जो देख के ये सब गार्ड्स उसके पीछे भागते हैं उसको पकड़ने के लिए। आई मीन ब्रो क्या ही हो रहा है, लड़की को अंदर रूम में बैठा था, ये लड़की अपनी जान बचा के जंगल में भाग रही होती है, बोलती बचाओ बचाओ मुझे बचाओ, और सारे के सारे गार्ड्स उसका पीछा कर रहे होते हैं। तो उन लोग को रोकने के लिए हमारा येलो बॉय और तो और पिगी इनके पीछे से आके सबको धक्का मार मार के तोड़ते हैं। लेकिन जो ये मेन गार्ड होता है वो बोलता है मैं इस बंदी को पकड़ूंगा ताकि मुझे प्रमोशन मिले और तो और मेरा प्रमोशन हो जाएगा अगले होली नाइट में, ऐसा ये हमारा गार्ड सोच के भाग रहा होता है। लेकिन वो एकदम डेड एंड पे पहुंचता है और हमारा पिगी उसको धक्का मार के नीचे फेंक देता है। मीनवाइल मेलोडस ने हमारी इस लड़की को बचा लिया होता है और वो उसे अपने गोद में पकड़ के रखता है। वेल इसके बाद ये लड़की जाती है एक पहाड़ के चोटी पर, वहां पे खड़ी होकर बोलती है कि मैं यहाँ पे आई थी seven deadly sins से मिलने के लिए, लेकिन तुमने तुम्हारी जान की बाजी लगाई मुझे बचाने के लिए, अब मुझे नहीं पता कि मैं क्या करूं।
रॉयल फैमिली में जो King है उनको भी अरेस्ट कर लिया गया है, होली नाइट्स ने उनको अरेस्ट किया है और सबको लगता है कि उनकी तबीयत खराब है। ऐसा सब नहीं है, होली नाइट्स हमारे ऊपर एक वॉर करने वाले हैं और मुझे उस वॉर को रोकना है। मैं देख रही हूँ कि वो लोग यहाँ पे लोगों को पकड़ रहे हैं और उनको सोल्जर में कन्वर्ट कर रहे हैं। मैं ऐसा नहीं चाहती, हमारा पूरा किंगडम खतरे में है, अब मैं क्या करूं। ये सब सुन के हमारे येलो बॉय बोलते हैं ऐसी बात है तो तुम्हें ऐसा क्यों लगता है कि seven deadly sins यहाँ पे आके तुम्हारी मदद कर सकते हैं? तो ये कहते हैं कि ऐसी बात नहीं है, मुझे पता है कि seven deadly sins बुरे नहीं है, वो लोग अच्छे हैं, वो लोग यहाँ पे आएंगे मेरी मदद करने के लिए, क्योंकि ऐसा हो ही नहीं सकता कि वो लोगों ने पूरे किंगडम को इतने टाइम सर्व किया और वो लोग ऐसे बेकार लोग हो सके, उन लोग का सिर्फ नाम खराब हो रहा है। और ये सीन में ये लोग जो seven deadly sins को दिखाते हैं वो सीन बहुत एपिक होता है। तभी हमारे येलो बॉय बोलते हैं कि अरे लेकिन असल में बात तो ये आ रही है कि वो लोग मर चुके हैं। तभी लड़की कहती है कि नहीं वो लोग नहीं मरे हैं क्योंकि वो लोग कोई क्रिमिनल्स नहीं है और वो लोग ऐसे नहीं मर सकते, उन लोग को आना पड़ेगा मुझे बचाने के लिए। और ये सब देख के यहाँ पे इनकी बातें चलती होती है, तभी अचानक से ये पत्थर टूटता है और ये लोग नीचे गिरने लगते हैं। तो हमें ये मालूम पड़ता है कि असल में यहाँ पे एक बिग बॉय आया होता है अपने तलवार के साथ और बोलता है कि आह मैंने कंक्लूड किया कि तुम लोग मेरे दुश्मन हो। ऐसा बोल के वो इन लोग के ऊपर हमला करता है। मीनवाइल यहाँ पे चार चपलू चपलू आते हैं और ये लोग कहते हैं कि सर आपको उस लड़की को नहीं मारना था, वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट थी, वो असल में एक इंपॉर्टेंट लड़की है। तो ये सुन के हमारा ये बिग नाइट बोलता है कि मुझे फर्क नहीं पड़ता भाई, वो कोई इंपॉर्टेंट लड़की हो या ना हो, मेरा काम ये है कि मुझे इन लोग को खत्म करना था, मैं उनको खत्म करने के लिए आ गया हूं। तभी हमें दिखाते हैं कि हमारा हीरो लड़की को बचा के यहाँ पे आ जाता है। तो उसी वक्त जैसे वो बंदा देखता है कि लड़की कौन है तो वो उसके इयरिंग को देखता है, कहता है अरे तुम्हारे कान में जो इयरिंग है वो तो रॉयल फैमिली को बिलोंग करता है, तो क्या तुम प्रिंसेस एलिजाबेथ हो? ये सुन के सब लोग शॉक होते हैं और भाई हमारा पिगी खुश होता है, बोलता है वाह प्रिंसेस एलिजाबेथ तुम तो बहुत ब्यूटीफुल हो। तभी मुच्छड़ आगे बढ़ता है और कहता है कि मैं कंक्लूड करता हूं कि तुम यहाँ पे आके मर गई थी, हमें कहा गया कि हमें तुम्हें बचा के लेकर आना, लेकिन नहीं, मैं तुम्हें यहाँ पे मरा हुआ घोषित करूंगा, ऐसा वो बोलता है। और तभी लड़की यहाँ से बच के भागती रहती है, लेकिन जंगल में जैसे वो भागती है वैसे ही हमारा मुच्छड़ एक स्लैश मार के जंगल को पूरी तरह से तोड़ देता है। लेकिन हमारा येलो बॉय उसी वक्त यहाँ पे आके उस लड़की को बचाता है और कहता है कि तुम टेंशन मत लो। लेकिन भाई बेचारे पिग का हल्का सा स्किन छिल जाता है, भाई मेरे को पिग के लिए बहुत बुरा लग रहा है। मीनवाइल एलिजाबेथ खड़ी होती है और बोलती है कि मैं अपने आप को सरेंडर करती हूँ ताकि ये बंदा तुम्हें छोड़ दे, तुमने मेरी बहुत मदद की है येलो बॉय, और मैं नहीं चाहती कि तुम्हारे जान को मेरे से खतरा हो। ऐसे बोलकर रोते हुए आगे बढ़ती है। बट तभी ये बंदा हमारे एलिजाबेथ के ऊपर फिर से हमला करता है और उसका कपड़ा हल्का सा फट जाता है। फिर वो रोते हुए पड़ी रहती है और कहती है कि प्लीज मैं बस seven deadly sins से मिलना चाहती थी और मैं चाहती थी कि वो लोग हमारे किंगडम को बचाए, लेकिन ये सब क्या हो रहा है। तभी बिग बॉय चल चल के आगे आता है, बोलता है कि इस लड़की को और इस लड़के को मैं अब नहीं छोड़ने वाला हूँ, ये लोग मेरा बहुत दिमाग खराब कर रहे हैं। इस वक्त एलिजाबेथ बहुत रो रही होती है और तभी हमारा येलो बॉय कहता है कि तुम टेंशन मत लो, बाय the way मेरा नाम है मेलियोडस। जैसे ही वो ऐसा बोलता है वैसे ही भाई हमें दिखाते हैं कि उसके शोल्डर पे एक टैटू होता है और ये, ये वाला शोल्डर खड़ा होकर बोलता है कि हमें सर को बोलना पड़ेगा सर बच के भागो, क्योंकि वो छोटा बच्चा कोई आंडू पांडू नहीं है, वो है sir Meliodas, he is one of the seven deadly sins. ये सुन के भाई सब लोग को शौक लगता है क्योंकि फोटो जो दिखाई होती है उसमें तो ये बंदा एकदम से चैट दिखता है, लेकिन भाई रियल लाइफ में ये तो एक क्यूट सा बच्चे जैसा दिख रहा होता है। तभी यहाँ पे ये खड़ा होता है, बात कर रहे होते हैं ये लोग, और तभी वो कहती है कि लेकिन तुम कौन हो? तो वो कहता है कि मैं हूं Meliodas, the dragon sin of wrath. ऐसा बोल के वो आगे बढ़ता है और हमारे इस मुच्छड़ के ऊपर हमला करता है, मुच्छड़ के अटैक को रोकता है। मुच्छड़ टेंशन में आता है, मेलोडस अपने टूटे हुए तलवार से उसके सामने खड़ा होता है और बोलता है कि आह बहुत टाइम हो गया लड़े हुए मुझे। और तभी मुच्छड़ कहता है कि ओए तू तो वही है, तू तो मेलोडस है ना, तू दस साल के बाद भी नहीं बदला। ऐसा बोल के मेलोडस के ऊपर हमला करता है। मेलोडस उसके अटैक को डॉज करता है और वो अपने अटैक को उसके ऊपर छोड़ता है। ये देख के भाई मुच्छड़ की हवा टाइट होती है और मुच्छड़ यहाँ से निकल लेता है। I mean destroy होकर निकलता है, वो उड़ के जाता है, उसका पूरा आर्मर वार्मर सब कुछ टूट चुका होता है। और हमें मिल जाता है हमारा पहला seven deadly sin Meliodas, the dragon sin of wrath. इसके बाद मेलोडस बोलता है कि ओए एलिजाबेथ, तुमने तुम्हारे पहले सिन को तो ढूंढ लिया, अब चलो बाकी के छह और को ढूंढते हैं एक साथ और हम तुम्हारे इस मिशन को कंप्लीट करा के देंगे। बाय the way तुम अब मेरे होटल में काम कर सकती हो क्योंकि मुझे एक फीमेल बंदी भी चाहिए थी, तो अब से तुम और मैं एक टीम है। मीनवाइल यहाँ पे जो इनका मुच्छड़ होता है वो जैसे जैसे खड़ा होकर बोलते हैं आह एटलीस्ट मैं खड़ा तो हो रहा हूँ। और उसी वक्त हमें दिखाते हैं कि जो इनका होटल होता है वो असल में ग्रीन कलर का बड़ा सा पिगी होता है। वो पिगी खड़ा होकर आगे बढ़ता है और मेलोडस यहाँ पे हमारी एलिजाबेथ को गोद में लेके रस्सी पकड़ के ऊपर निकल लेता है और ये ग्रीन वाला पिगी चलते चलते आगे अपने रास्ते पे बढ़ता रहता है। और ये सब देख के सबकी हवा टाइट होती है, वो लोग बोलते हैं भाई ये हो क्या रहा है। और मेलोडस मस्त अपनी बंदी को लेके यहाँ पे खड़ा होता है। आई I mean mean, देखो भाई लिटरली पहले एपिसोड में इसको हीरोइन मिल चुकी है जो कि बहुत अच्छी दिखती है। फिर हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि मुच्छड़ जाता है अपने सर से बात करने के लिए और कहता है कि सर मैं हार गया और मेरे सामने मेलोडस था एक सिन, तो मैं उसको नहीं हरा पाया। ये सुन के हमारा पिंक बॉय कहता है कि आह दस साल बाद पहला डेडली सिन मुझे मिल रहा है, अब तो मैं इसे नहीं छोड़ूंगा। फिर हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि कैसे एलिजाबेथ के फादर जो कि King थे उनके किंगडम में हमला होता है और लोग उनके रूम में घुस रहे होते हैं। तभी King कहते हैं कि एलिजाबेथ मेरी बेटी तुम्हें यहां से भागना पड़ेगा। तो हमारी छोटी बच्ची यहां से अपनी जान बचा के भागती है और इसके बाद King के साथ क्या होता है वो हमें नहीं पता। फिर हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि मेल्यूडस हमारी एलिजाबेथ से कहता है कि तुम्हारे कपड़े इतने फटे पुराने हैं तो मैं तुम्हें नए कपड़े दूंगा, आ जाओ मेरे साथ नीचे। और वो उसको नीचे लेके जाके बहुत छोटे कपड़े देता है। I mean जरा ये कपड़े देखो यार, इसने इसको इतनी छोटी स्कर्ट दी कि लिटरली इसका पेट दिख रहा है। उसके बाद भाई बंदे ने लिटरली इसको सिर्फ एक ही पैर का सॉक्स दिया है। I know इसको सॉक्स नहीं कुछ और बोलते हैं, शायद से थाई हाई बोलते हैं, लेकिन सिर्फ एक ही पैर का दिया है। ब्रो दूसरे पैर का देने में क्या हो गया तेरे को, तूने एक ही पैर पे देके रखा है उसे, उसे ठंड लग रही होगी दूसरे पैर पे, दूसरा भी दे दे। लेकिन नहीं, भाई ने इसको बिल्कुल भी एक रुमाल देना नहीं भूला है। लिटरली उसने एक रुमाल दे रखा है बंदी को, जो कि उसने उसके गले में टाई की तरह बांध के रखा है। I mean dude इससे अच्छा तूने थोड़े पैसे खर्चे होते और उसको दे दिया होता एक और थाई हाई, लेकिन नहीं। वेल फिर इसके बाद इस चीज पे हमारे पिग को भी गुस्सा आता है और वो मेलोडस को खींच के खाने की कोशिश करता है। वेल इसके बाद हमारी एलिजाबेथ मेलोडस से पूछती है कि सर अगर आपने ऐसे कुछ क्राइम नहीं किए हैं तो लोग आपको इतना क्यों बोलते हैं कि seven deadly sins इतने खराब है, क्या आपने सच में कोई क्राइम्स किए हैं? तो हमारा मेलोडस कहता है कि हाँ देखा जाए तो दस साल पहले मैं लड़कियों की चड्डी चोरी करता था, इसलिए मेरा नाम चड्डी चोर रख लिया गया था। और कभी कभी लोग मुझे छुप छुप के सीसी भी बोलते हैं क्योंकि सीसी का मतलब है चड्डी चोर। ये सुन के हमारी एलिजाबेथ कहती है आप मुझसे मजाक मत करिए। उतने में यहाँ पे जो इनका पिगी होता है वो हल्का सा झटका खाता है क्योंकि लोग एक नए जगह पे पहुंच चुके होते हैं। हमारा मेलोडस भाग के जाता है हमारी एलिजाबेथ को गिरने से बचाने के लिए। वेल फटाक से फिर ये बड़ा वाला पिगी अपने आप को जमीन में धंसा देता है और इनका जो छत होता है वो यहाँ पे ऊपर रहता है। इसके बाद हमारा मेलोडस अंदर जाता है और बोलते हैं, अरे ये तो वो जगह है जहाँ पे यहाँ का लिकर बहुत फेमस होता है, लेकिन ये रिवर यहाँ पे सूख क्यों गई, ये सब क्या हो रहा है। फिर ये जैसे अंदर अंदर बढ़ता है तो इसे दिखता है कि यहाँ पे सब लोग एक घेरा बना के खड़े रहते हैं और वो लोग सब टेंशन में होते हैं। तो मेलोडस बोलते हैं तुम लोग कर क्या रहे हो। तभी हमें दिखाते हैं कि ये लोग असल में एक तलवार को जमीन के अंदर से खींच के बाहर निकाल रहे होते हैं और ये तलवार किसी ऐसी अरे गहरे की तलवार नहीं होती, ये होती है एक होली नाइट की तलवार, जिसने यहाँ पे इस तलवार को लगा के यहाँ के पूरा का पूरा अंडरग्राउंड का वाटर बंद करके रख दिया होता है और वो इन लोग के ऊपर भड़का हुआ था, तो सब लोग इसको यहाँ से निकालने की कोशिश कर रहे होते हैं। तभी हमारी एलिजाबेथ कहती है कि सर क्या वो जो कल हमें मुच्छड़ मिला था वो है क्या होली नाइट? तो हमारा मेलोडस कहता है कि नहीं नहीं नहीं, वो तो बिल्कुल भी होली नाइट नहीं हो सकता, उसमें ताकत ही नहीं है। फिर यहाँ पे लोग बातें कर रहे होते हैं, सब लोग तलवार बाहर निकाल रहे होते हैं। तभी यहाँ पे एक छोटा सा बच्चा आता है जिसके बाल लिटरली एक बटरफ्लाई के पंखों की तरह दिख रहे होते हैं। वो यहाँ पे आके कहता है ओए तुम लोग क्या कर रहे हो, तुम लोग में ताकत बिल्कुल नहीं है, तुम्हें पता है कि मेरे दोस्त है seven deadly sins के लोग। ये सब सुन के यहाँ पे सब लोग इसके ऊपर भड़कते हैं और ये बच्चा भी उनके ऊपर भड़कता है और फिर लोग पत्थर मारना स्टार्ट करते हैं बच्चे को, लेकिन सबका सब पत्थर हमारे मेलोडस को लगता है। तो मेलोडस इस बच्चे को लेकर यहाँ से भाग के निकलता है। मीनवाइल एलिजाबेथ यहाँ पे बुढ़ऊ अंकल के साथ खड़ी रहती है। फिर हमें दिखाते हैं कि यहाँ पे मेलोडस बच्चे को लेकर जाता है, बोलते हैं तुम असल में कर क्या रहे हो, तुम इनसे झूठ क्यों कह रहे हो? तो बच्चा बोलता है मैं कुछ नहीं कहूंगा, मुझे भूख लगी, पहले मुझे कुछ खाने को दो। तो मेलोडस बोलता है ठीक है मैं तुम्हें थोड़ा खाना देता हूँ। मेलोडस उसको खाना देता है, फिर बच्चा खाना खाते खाते उसको बोलता है कि तुम जूस कैसे पी रहे हो, तुम भी तो एक छोटे बच्चे हो। तो ये ये सुन के हमारा मेलोडस कहता है कि मैं छोटा बच्चा नहीं, मैं तुमसे बहुत बड़ा हूँ। उतने में यहाँ पे एलिजाबेथ आती है और वो बच्चे से प्यार से बात करने लगती है, कहती है कि तुम कर क्या रहे हो। तभी वो बच्चा हमें अपनी स्टोरी बताता है, लेकिन उसकी स्टोरी बताने के पहले हमें ये मालूम पड़ता है कि असल में वो बच्चा झगड़ा करके गाँव वाले से दूर भागा होता है। और फिर ये सेम स्टोरी सुन के हम, हमें एलिजाबेथ अपनी कहानी सुनाती है। वो कहती है कि उसने उसके डैड से एक बार झगड़ा किया था और वो पेड़ के ऊपर चढ़ गए थे, तो उसके डैड पेड़ के ऊपर चढ़े उसको बचाने के लिए और वो फिसल के गिर गए, तो उनको बहुत चोट लगी थी, इसीलिए उसने कहा कि तुम्हें तुम्हारे पेरेंट्स से झगड़ा नहीं करना चाहिए। फिर हमें वो बच्चे की बैक स्टोरी मालूम पड़ती है कैसे वो जो बच्चे के पेरेंट्स थे वो लोग ट्रैवलर्स और वो लोग हर जगह ट्रैवल करते करते घूमते थे। तो बच्चा इस गाँव में पैदा हुआ था, तो उसके पेरेंट्स जब ये इस गाँव में थे तो उनके ऊपर हमला होता है और उसके पेरेंट्स मर जाते हैं। तब से गाँव वालों ने इस बच्चे की देखभाल करी है। तो फिर ये बच्चा कहता है कि लेकिन कोई मेरा रियल पेरेंट यहाँ पे है ही नहीं। फिर वो कहता है कि एक दिन यहाँ पे दो तीन दिन पहले एक होली नाइट आया था पिंक बाल वाला, वो यहाँ पे आया, उसने हमारे गाँव का जूस पिया और जूस पीने के बाद उसने कहा कि जूस बहुत खराब है, लिटरली ये गाँव का जूस पूरे वर्ल्ड में फेमस है। उसने कहा कि वो इससे अच्छा एक घोड़े का सुसु पिएगा। I mean dude, तुम्हें घोड़े का सुसु इतना कैसे पसंद है, इसलिए शायद तुम्हारे बाल पिंक कलर के हैं, पर ठीक है हम लोग कौन होते हैं तुम्हें जज करने वाले, है ना। वेल ये सब सुन के हमारे इस छोटे बच्चे को गुस्सा आता है और वो इस पिंक नाइट के जो कि होली नाइट होता है उसके जूस में कीड़े मकोड़े फेंक देता है और वो कहता है कि तुम ऐसा नहीं कर सकते। फिर ये देख के वो पिंक नाइट को गुस्सा आता है और वो अपने स्वॉर्ड को जमीन में धंसा देता है और कहता है कि अब मैंने तुम्हारी पूरे पूरे एरिया को ब्लॉक करके रख दिया है। फिर ये सब सुन के हमारा मेलोडस कहता है कि तुम्हें लेकिन झूठ नहीं कहना चाहिए, तुम्हारा कोई दोस्त नहीं है seven deadly sins का। ये सब सुन के वो बच्चा यहाँ से भाग के निकल लेता है। मीनवाइल हमें दिखाते हैं यहाँ पे कुछ गार्ड्स आए होते हैं और वो लोग कहते हैं कि अभी हम तुमसे दस गुना ज्यादा टैक्स लेंगे क्योंकि तुम लोगों ने होली नाइट्स को दिल तोड़ दिया है। तो ये सब सुन के सारे के सारे लोग कहते हैं हमें तुम ऐसा नहीं कर सकते, हम तुम्हें दस गुना टैक्स कहाँ से देंगे। फिर वो कहता है कि अभी वो मैं बीस गुना करने वाला क्योंकि तुम्हारे में से एक बच्चे ने कहा कि वो होली नाइट्स के जगह पे seven deadly sins को जानता है। तभी ये छोटू बच्चा यहाँ पे आता है और वो तलवार निकालने की कोशिश करता है। सब लोग कहते हैं कि ओए तू क्या कर रहा है, ऐसा मत कर।
लेकिन उतने बूढ़े अंकल यहाँ पे आते और कहते कि ओए ये बच्चा हमारे लिए अच्छा ही कर रहा है, इसने हमारी बेइज्जती नहीं की, इसने हमारे लिए लड़ाई की, तो हमें इसकी मदद करनी चाहिए। ये सब सुन के सब लोग थोड़ा टेंशन में आते हैं। फिर सब लोग एक एक करके जाते हैं और इस बच्चे की मदद करते हैं तलवार निकालने में। पूरा पूरा गाँव यहाँ पे लग चुका होता है, सब लोग रस्सी वस्सी बांध के तलवार को बाहर खींच रहे होते हैं, लेकिन ये तलवार एक मिलीमीटर भी नहीं हिलता। सब लोग अपनी जान लगाते हैं लेकिन गिर जाते हैं और इतने में ये दोनों के दोनों गार्ड्स यहाँ पे जूस पी के हंस रहे होते हैं। तो मेलोडस यहाँ पे आता है, उनसे ये जूस लेता है और कहता है ओए तुम्हें ये जूस पीने का बिल्कुल भी हक नहीं है। ऐसा बोल के यहाँ पे मस्त चल के आता है, सब लोग के पास खड़ा होता है, बोलते तुम लोगों ने बहुत अच्छा काम किया। ऐसा बोल के वो दो सेकंड के अंदर आराम से इस स्वॉर्ड को बाहर निकालता है और बोलता है चलो मैंने तुम्हारा हेल्प कर दिया, अब ये स्वॉर्ड बाहर आ चुका है। जो देख के सब लोग को शौक लगता है। वो लोग कहते हैं तुमने एक होली नाइट का स्वॉर्ड बाहर कैसे निकाला, सिर्फ होली नाइट्स के अंदर ही इतनी ताकत थी वो लोग उनका स्वॉर्ड बाहर निकाले। लेकिन इतने में यहाँ पे पानी का फवारा बाहर निकलता है और दोनों के दोनों गार्ड्स उड़ जाते हैं। फिर मेलोडस वाला स्वॉर्ड इन दोनों के दोनों चंगू मंगू को देता है और बोलते हैं चलो यहाँ से निकलो। तो वो चंगू मंगू यहाँ से निकलते हैं और बच्चा यहाँ पे आके कहता है कि थैंक यू सो मच कि आपने हमारी हेल्प की। मीनवाइल गाँव वाले भी यहाँ पे आके कहते हैं कि थैंक यू सो मच आपने हमारे गाँव का हेल्प किया और वो लोग उस छोटे बच्चे को भी माफ कर देते हैं। छोटा बच्चा हंसते हंसते जाता है और हमारे बूढ़ा अंकल को पकड़े बोलता है कि chief thank you so much. फिर यहाँ पे सब लोग खुशी खुशी बैठे होते हैं। फिर रात के टाइम पे हमें मालूम पड़ता है कि जो हमारी एलिजाबेथ है उसको मेलोडस ने काम पे रखा होता है और कहता है कि अब तुम इन लोग को खाना दोगी। तो हमारी एलिजाबेथ कोशिश करती है कि वो यहाँ पे कॉस्ट्यूम पहने, सब लोग को खाना जाके सर्व करे और मैं, मैं और मेलोडस इसका हेल्प करता है। मीनवाइल यहाँ पे मेलोडस बोलते हैं तुम जाके सबको खाना दे सकती हो, लेकिन हमारी एलिजाबेथ सबके ऑर्डर मिक्सअप करती है, किसी के ऊपर जूस गिराती है, किसी के ऊपर खुद गिर जाती है और वगैरह वगैरह चीजें करती रहती है, जिस वजह से लोग इसके ऊपर भड़कते नहीं क्योंकि बहुत सुंदर लड़की होती है और सब लोग कहते हैं वाह तुम कितनी ब्यूटीफुल हो। मीनवाइल यहाँ पे ये छोटू बच्चा आता है और वो हमारी एलिजाबेथ से थोड़ी बहुत बातें करता है। इसके बाद हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि यहाँ पे जो हमारा पिंक वाला होली नाइट होता है उसको न्यूज मिलती है कि उसके स्वॉर्ड को एक येलो बाल वाले छोटे बच्चे ने आराम से निकाल दिया। ये सुन के वो कहता है कि ऐसा कैसे हो सकता है, ऐसा बोल के वो चल चल के आगे जा, चाहता है और इस बंदे से पूछता है कि वो वाला गाँव यहाँ से कितना दूर है, कितना डिस्टेंस पे क्या क्या है मुझे बताओ। तो ये बंदा बोलता है वो सेवन पॉइंट थ्री माइल्स के डिस्टेंस पे। ये सुन के हमारा पिंक बॉय बोलता है कि ठीक है अब मैं इसे संभाल लूंगा। ऐसा बोल के वो एक नाइट से एक स्पीयर लेता है और बोलता है तुम तो तुम्हारा स्पीयर मुझे दो। वो स्पीयर को रेडी करता है, चार्ज अप करता है, चार्ज अप करके फोकस करके वो स्पीयर को फेंकता है और ये स्पीयर उड़ के जाता है। ये एनिमेशन मुझे बहुत मस्त लगा। वो स्पीयर उड़ उड़ के जाता है उसी गांव की तरफ। मीनवाइल यहाँ पे हमें ये मालूम पड़ता है कि एलिजाबेथ दुखी होकर बाहर बैठी होती है। तो मेलोडस बोलता है कि दो मिनट रुको मैं थोड़ा सुसु करके आया। ऐसा बोल के वो बाहर निकलता है। असल में वो बाहर गया होता है, एलिजाबेथ के बगल में खड़ा होता है। एलिजाबेथ यहाँ पे रोते हुए उसे अपनी कहानी सुनाती है, कहती है कि मैं कितनी खराब हूँ, मैं कुछ नहीं कर सकती वगैरह वगैरह, गाँव वाले लोगों को मुझे हैप्पीनेस देना है लेकिन मैं नहीं दे पा रही हूँ, मेरे को मेरे पापा की मेमोरीज आ रही है, ये वो ऐसे वैसे। और मेलोडस अपने काम में बिजी होता है। वो बोलता है कि ठीक है तुम जो मुझसे बात करो मैं उसे सुन रहा हूँ, लेकिन वो अपने दूसरे काम में बिजी होता है। वो यहाँ पे ढूंढता रहता है आसमान में कोई एक चीज को और तभी यहाँ पे वो स्पीयर अचानक से उड़ के आता है और मेलोडस उस स्पीयर को पकड़ता है और उसके साथ उड़ते हुए वो नीचे गिरता है और गांव में घुस के बहुत सारे बिल्डिंग्स को डिस्ट्रॉय कर रहा होता है। फिर उस स्पीयर को वो रोकता है जैसे तैसे करके और बोलता है कि आह ये तो मेरे गिल थंडर का स्पीयर है। ऐसा बोल के वो गोल घूमता है और उसी स्पीयर को सेम तरीके से पीछे फेंकता है और वो स्पीयर उड़ के आता है इसके कैसल में और लिटरली इसके कैसल को तोड़ के वो गिल थंडर के पास जाता है। यहाँ पे हर एक इंसान टेंशन में होता है और गिल थंडर के भी गले को हल्का सा वो काट देता है। उसके बाद गिल थंडर बोलता है कि आह मेलियोडस ये तुम ही हो ना। वेल इसके बाद यहाँ पे हमारी एलिजाबेथ आती है, बोलती है कि सर ये क्या हुआ। तो हमारा मेलियोडस कहता है कि हमें इस गांव को छोड़ के जाना पड़ेगा, अगर हम लोग नहीं गए तो ये गांव में बहुत खतरा आ सकता है। तो ये सुन के सब लोग कहते हैं कि ठीक है हम यहाँ से निकलते हैं। तो हमारे हीरोज यहाँ से आगे निकलते हैं उसके ग्रीन वाले पिगी के ऊपर बैठ के ये लोग आगे आगे बढ़ रहे होते हैं। मीनवाइल हमें ये दिखाते हैं कि एक व्हाइट फॉरेस्ट के अंदर एक लड़की सो रही होती है। अब ये लड़की कौन है तभी हमें ये मालूम पड़ता है कि इसके पैर के ऊपर भी एक seven deadly sin वाला सिंबल होता है। तो ये लड़की कौन है और इसके पास कौन सा सिन है मुझे नहीं पता। इसके बाद हमें अगले सिन में दिखाते हैं पिंकी का बचपन, जहां पे जो उसके फादर होते हैं वो एक टाइप के ग्रैंड मास्टर होते हैं और उसको किसी ने मार दिया होता है और ये चीज पिंकी ने बचपन में देखा होता है और तब से वो भड़का हुआ रहता है seven deadly sins के ऊपर। फिर हमें दिखाते हैं कि वो ऐसे ही गांव में जाता है, गांव में घूम रहा होता है और देखता है कि गांव में उसका जो तलवार है वो निकल चुका होता है। मीनवाइल हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि हमारे हीरोज मस्त इस व्हाइट वाले फॉरेस्ट में घूम रहे होते हैं। वो लोग यहाँ पे एंट्री मारते हैं और इनको मालूम रहता है कि जो एरिया है यहाँ पे होली नाइट्स भी एंट्री लेने से पहले बहुत डरते हैं, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे रीजन है, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे टेरर्स होते हैं और बहुत सी चीजें होती है। मीनवाइल यहाँ पे हमारा मेल्यूडस जो हमारी एलिजाबेथ होती है उसको पीछे से टच करता है और वो क्या करता है वो मैं आपको नहीं दिखा सकता। वेल वो उसको टच करके आगे बढ़ता है। मीनवाइल यहाँ पे हमारी एलिजाबेथ को कुछ तो फील होता है कि उसकी कोई चीज गायब हो चुकी होती है, वो उसके बारे में सोच रही होती है और कहती है वो चीज कहाँ पे है मुझे नहीं पता। मीनवाइल ये लोग मस्त आगे बढ़ रहे होते हैं, तभी हमें दिखाते हैं कि जो हमारा पिगी होता है वो एक साथ दस पिगी में कन्वर्ट हो जाते हैं और सब लोग शॉक होते हैं। वो लोग बोलते हैं इतने सारे पिगी का हम क्या करेंगे, हमारा मेन वाला पिगी कौन सा है भाई। तो फिर सारे के सारे पिग भागने लगते हैं, बोलते हैं मैं रियल हूँ, मैं रियल हूँ, मैं रियल हूँ। इतने में हमारा मेलोडस भाग भाग के जाता है और सारे के सारे पिग के टकले पे एक एक मुक्का मार के उनको शांत करता है। फिर सारे के सारे पिग जाते हैं और हमारी एलिजाबेथ के पीछे जाकर छुप जाते हैं। मीनवाइल एलिजाबेथ के पीछे एक और एलिजाबेथ आती है और ऐसे ही यहाँ पे दस और एलिजाबेथ हो जाती है, जो देख के मेलोडस कहता है कि भाई ये तो लिटरली जन्नत है भाई, जन्नत, क्योंकि सारी की सारी एलिजाबेथ मेलोडस के पास जाके उससे बातें करने लगती है। तो वो बोलता है कि भाई चलो मैं तुम सबको एक एक काम दूंगा, ऐसा बोल के सारी की सारी एलिजाबेथ उसके ऊपर जंप मारती है। तो मेलोडस छुपता है इनके पीछे और बोलते चलो अब तुम लोग मेरा बात सुनो, अपना एक हाथ ऊपर करो, दूसरा हाथ अपने गाल पे लगा के मुझे प्यार से बोलो मेलोडस कैसे हो आप। तो सारी की सारी एलिजाबेथ ऐसा करती है। फिर वो कहता है तुम लोग अपने आप को पकड़ो और उसके साथ साथ सब लोग जंप मारो। तो सारी की सारी एलिजाबेथ जंप मारती है सिवाय एक के। और उस वक्त मेलोडस कहता है कि अब मुझे पता है कि तुम सब नकली हो और जो नीचे है वो असली है। ऐसा बोल के वो सारे के सारे नकली वालों को मुक्का मार के दूर फेंकता है और हमें ये मालूम पड़ता है कि इनका नाम होता है प्रैंकस्टर इम्प। फिर इस वक्त हमारी असली वाली बंदी ने जंप क्यों नहीं मारा, उसका रीजन ये है कि मेलोडस ने उसकी चड्डी चोरी कर ली थी। तो मेलोडस उसको उसकी चड्डी देता है और ये लोग भागते हैं इन सब इम्प को पकड़ने के लिए। तभी हमें दिखाते हैं कि सारे के सारे इम्प भाग के जा रहे होते हैं एक छोटी लड़की के पास। वो लड़की सो रही होती है। जैसे लोग भाग के पहुंचे देखते हैं कि वो लड़की कोई छोटी मोटी लड़की नहीं होती है, वो तो एक बड़ी सी जायंट होती है। और सब लोग उसको जाके बोलते हैं ओ my God ma'am हमें माफ कर दीजिए, हमने होली नाइट्स को अंदर घुसने दे दिया। और तभी ये डियान करके नाम होता है इस बंदी का और एक खड़ी होती है, बोलती है कि होली नाइट्स मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी। ऐसा बोल के गुस्से में इनको देखते और फटाक से मेलोडस को पकड़ती है और उसको पकड़ के देख रही होती है, बोलती है ओए तू एक होली नाइट है ना। तभी उसका ध्यान भटकता और वो कहती है कि हैं तुम तो मेरे कैप्टन हो, ऐसा बोल के वो उसको मस्त हग करती है और उसको गले लगाती है। और तभी हमें ये मालूम पड़ता है कि ये बंदी का नाम होता है डियान, the serpent sin of envy. तो हमें हमारी दूसरी सिन भी मिल चुकी है। यहाँ पे लोग मस्त खुश होते हैं, एक दूसरे को गले में लगाते हैं और इतने में हमारी डियान हमारे पिग को पकड़ के उसको मस्त रोस्ट करने लगती है, कहती है कि चलो भाई मेरा आज का खाना तो हो गया, लेकिन हमारा मेलोडस इसको छुड़ाता है, बोलता है कि नहीं नहीं इसको मत खाओ। तभी उसको ये मालूम पड़ता है कि डियान जो है वो मेलोडस से बहुत प्यार करती है। मीनवाइल मेलोडस यहाँ पे एलिजाबेथ के साथ घूम रहा था, तो ये देखते उसको बहुत गुस्सा आता है और तभी वो डायरेक्टली मेलोडस को उठा के जमीन पे पटकती है, कहती है कि तुम ऐसा कैसे कर सकते हो, मैं ही तुम्हारे लिए एक लड़की थी, तुमने ऐसा क्यों किया।
करके रो रही होती है। ऐसा बोल के जमीन में मल्टीपल मुक्के मारती है मेलोडस को, लेकिन मेलोडस ये सब मुक्कों को डॉज करके बढ़ता रहता है। फिर उसको ये मालूम पड़ता है कि जो हमारी एलिजाबेथ है वो यहाँ पे आई है एक अपने क्वेस्ट पे कि उसको साथ के साथ seven deadly sins को ढूंढना है और उसको उनसे कुछ काम करवाना है। फिर हमारी डियान मस्त देखती है एलिजाबेथ को, कहती है कि ठीक है चलो ऐसी बात है तुम लोग मेरे साथ चलो, अभी तुम्हारे पास मिल चुका है तुमको सरपेंट सिन ऑफ एनवी, मैं तुम्हारे साथ आऊंगी। मीनवाइल यहाँ पे लोग ऐसे ही बातें कर रहे होते कि आसमान में बिजली कड़कती है और जैसे ही बिजली कड़कती है तो उसमें से इस सब के सब लोगों के ऊपर बिजली पड़ती है और ये सब लोग लॉक हो जाते हैं। तभी यहाँ पे एंट्री लेता है हमारा पिंकी जिसका नाम होता है गिल थंडर। गिल थंडर यहाँ पे कहता है कि आह फाइनली मैं तुम सिन से मिल लिया। तो गिल थंडर को यहाँ पे देख के हमारी एलिजाबेथ बोलती है गिल थंडर तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो, तुम तो मेरे साथ बचपन मेरे बॉडीगार्ड बन के रहते थे, तुम यहाँ पे क्या करने आए हो। तभी वो कहता है कि आह मैं यहाँ पे मेरे काम से आया हूँ। और तभी हमारा मेलोडस भी कहता है कि अरे तुम तो मेरे छोटे गिली हो ना, कैसे हो तुम, तुम्हारे डैड कैसे हैं। तभी वो कहता है कि दस साल पहले डैड की डेथ हो चुकी है, तो ज्यादा दिमाग मत चलाओ। उसके बाद हमारे सिंस इसके बिजली को तोड़ने की कोशिश करते हैं लेकिन वो तोड़ नहीं पाते। तभी हमारी जो एलिजाबेथ होती है वो बोलती है तुम ऐसा मत करो, क्योंकि गिल थंडर ने अपना तलवार रखा होता है मेलोडस के गले के पास और वो उसे मारने वाला होता है। तभी हमें ये मालूम पड़ता है कि असल में उसे ये कहा गया होता है कि जो उसके डैड होते हैं उसको मारा गया था एक सेवन डेडली सिन के बंदे ने। यहाँ पे वो कहता है कि मुझे कुछ याद नहीं कि दस साल पहले क्या हुआ, जो मुझे याद है वो ये है कि हम लोग सब जूस पी के तुम्हारे कंपार्टमेंट में एंट्री ले रहे थे, हम लोग मस्त चल चल के अंदर आ रहे थे। और यहाँ पे हमें साथ के साथ सिंस को दिखाते हैं कि लोग गेट खोलते हैं अंदर घुसे तो इनको दिखता है कि जो ग्रैंड मास्टर होते हैं उनको किसी ने धसा के मार दिया होता है और वो यहाँ पे मरे हुए पहले से ही पड़े होते हैं। ये लोग यहाँ पे डिस्कस कर रहे होते हैं कि ये सब किसने किया, तभी उनको लगता है कि कोई ना कोई इनको धोखा दे रहा है। उतने में इनको दिखता है कि जो इनका कैसल है उसको आसपास से सारे के सारे नाइट्स ने घेर लिया होता है। तो ये लोग अपना प्लान निकाल के यहाँ से बच के निकलते हैं। और लास्ट चीज जो हमारे कैप्टन को मालूम होती है वो ये होता है कि सॉरी कैप्टन मुझे माफ कर दीजिए। इसके बाद हमारा मेलोडस कहता है कि इसके बाद मुझे कुछ याद नहीं। मीनवाइल यहाँ पे हमारा गिल थंडर बोला कि देखो क्वीन मेरी तुमसे कोई दुश्मनी नहीं है प्रिंसेस, तो मैं तुम्हें छोड़ दूंगा, तुम यहाँ से चुपचाप निकलो। ऐसा बोल के वो हमारी एलिजाबेथ के सारे के सारे इलेक्ट्रिक वाली चीजों को हटाता है। लेकिन उसके बाद वो जो हमारा पिग होता है, पिग यहाँ पे आता है, बोले ओए मुझे भी छोड़ दे। लेकिन ये देखे गिल थंडर पिग को लात मारता है तो एलिजाबेथ जाती है पिग को बचाने के लिए। और इसी मौके फायदा उठा के गिल थंडर बोलता है कि अब मैं तुम लोग को आराम से मारूंगा मेरे सिंस। तो फिर ये सुन के हमारे सिंस बोलते हैं आह इतनी सी बिजली तोड़ना हमारे लिए कोई छोटी मोटी बात नहीं है। ऐसा बोल के हमारी डियान और तो और मेलोडस दोनों के दोनों इसके बिजली के रिंग को तोड़ते हैं और बोलते हैं कि चलो अब हम तुमसे फाइट करेंगे और ओए डियान तू इसके साथ मेरे फाइट में इंटरफेयर मत करना। एलिजाबेथ के जाने के बाद डियान पीछे खड़ी होती है और हमारा गिल थंडर और तो और मेलोडस रेडी होते हैं फाइट करने के लिए। यहाँ पे लोग खड़े होते हैं अपने अपने स्टांस में, दोनों के दोनों अपने स्वॉर्ड बाहर निकलते और क्लैश करते हैं। ये वाला सीन बहुत मस्त होता है। मेलोडस इसके अटैक को डॉज करके इसके ऊपर हमला करता है, लेकिन गिल थंडर उसके पीछे जाकर मेलोडस के ऊपर हमला करता है। मेलोडस इसको डॉज करता है और इन लोग की फाइट मस्त चल रही होती है। गिल थंडर के मल्टीपल अटैक्स को मेलोडस डॉज कर करके निकल रहा होता है। उसके बाद गिल थंडर अपने स्वॉर्ड से हमला करता है, मेलोडस लिटरली अपने हैंडल से उसके अटैक को रोकता है, बोलता है तुम मुझसे टेंशन मत लो। फिर ये लोग हवा में कूदते हैं, अपने मल्टीपल अटैक्स मारते हैं। मेलोडस इसके मल्टीपल अटैक को डॉज करता है, लेकिन गिल थंडर उसके ऊपर इलेक्ट्रिक वाला अटैक मार के उसको स्लैश करता है। इसके बाद हमारा मेलोडस जमीन पर गिरता है, बोलता है आह मैं तो बहुत थक चुका हूँ, अब मैं करूँ ही क्या। इतने में गिल थंडर पीछे से आता है और मेलोडस का पीछे से पीठ फाड़ देता है, जिसकी मदद से हमारा मेलोडस जमीन पर गिर के बेहोश होता है। उसके बाद वो बोलता है कि ओए अब तुम मर चुके हो, क्या तुम्हारी कोई आखिरी इच्छा है? तभी वो कहता है कि मैं बस ये जानना चाहता हूँ कि मेरे बाकी के सिंस कहाँ पे है। तो ये बंदा कहता है कि तुम्हारे जो बाकी के सिंस है उसमें तीन लोग तो भाग चुके हैं, पांच में से तीन भागे हुए हैं और दो लोग को हमने कैद करके रखा है। एक है फॉक्स सिन ऑफ ग्रीड और एक है हमारा ग्रिजली सिन ऑफ स्लॉथ। ये दोनों को हमने बंद करके रखा है अपने अपने जेल में। उसमें से स्लॉथ वाला शायद से मर चुका है। ये सुन के हमारा मेलोडस बोलता है कि अच्छा ऐसी बात है, चलो धन्यवाद, ऐसा बोल के वो खड़ा होता है, बोले चल छोटे गिली मैं तुझसे बाद में मिलता हूँ। फिर इसके बाद हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि गिल थंडर वापस से हमारे मेलोडस के ऊपर हमला करने के लिए आगे बढ़ता है, लेकिन उतने में यहाँ पे आती है हमारी बिग गर्ल डियान और वो गिल थंडर को पकड़ के उसे उठा के दूर फेंक देती है। आई मीन ब्रो लिटरली इसने गिल थंडर को उठा के फेंक दिया भाई, क्या ताकत है ये बंदी में, ये है भी इतनी बड़ी तो मैं क्या ही बोल सकता हूँ। वेल इसके बाद हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि हमारी प्रिंसेस और तो और ये पिगी दोनों साथ में यहाँ पे आते हैं और पिगी बहुत गुस्से में होता है क्योंकि गिल थंडर ने उसे लात मार के फेंका जो होता है। वेल, इसके बाद डियान थोड़ा बहुत भड़कती है हमारी प्रिंसेस के ऊपर, कहती है कि तुम मेरे मेलोडस के साथ इतना चिपक नहीं सकती हो, उनके लिए जो एक ही लड़की इस दुनिया में है वो मैं हूं, मैं हूं वो। लेकिन यहाँ पे मेलोडस इन दोनों को कुछ भाव देता ही नहीं है। वो जाता है पिगी के पास और पिगी से पूछता है पिगी क्या तुम ठीक हो। मीनवाइल यहाँ पे डियान थोड़ा गुस्से में रहती है। इसके बाद हमें अगले सीन में दिखाते हैं ये लोग कि कुछ लोग यहाँ पे बैठ के पूजा कर रहे होते हैं एक गॉड का और कहते हैं कि प्लीज गॉड हमें आप इन होली नाइट से बचा के रखिए। इतने में यहाँ पे उड़ते हुए गिल थंडर आता है और इन लोग की पूजा को भंग करके आगे निकलता है और भाई लिटरली इसने यहाँ पे लोगों को डिस्ट्रॉय कर दिया होता है। वेल हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि डियान हमारी टीम को ज्वाइन करती है और वो हमारे पिगी गैंग के साथ आगे बढ़ रही होती है। मीनवाइल हमारी प्रिंसेस इस पिगी के पीठ के ऊपर रखती है एक कपड़ा जिसकी वजह से उसको थोड़ा अच्छा फील होने लगता है। वेल इसके बाद हमारी प्रिंसेस को याद आता है कैसे गिल थंडर ने हमारे प्यारे मेलोडस का बैकपैक तोड़ दिया है। वो उसके बारे में सोच रही होती है। फिर ये लोग बात करते हैं कैसे लोग आगे बढ़ रहे हैं बान और तो और King को बचाने के लिए और उनके पास जाने के लिए। King और बान का कैरेक्टर डिजाइन बहुत मस्त होता है। यहाँ पे हमारी डियान के कंधे पे बैठा होता है हमारा प्यारा सा मेलोडस और उसी वक्त डियान बोलती है देखो मैं कितनी क्यूट दिख रही हूँ इस पोस्टर में। तभी मेलोडस कहता है कि हाँ ये पोस्टर पुराना है इसीलिए। वेल इस वक्त भी मेलोडस के बॉडी के ऊपर खून लगा रहता है और उसकी इंजरी मुझे दिख रही होती है। तभी ये लोग कहते हैं कि अब हम लोग जा रहे हैं प्रिजन में हमारे बान को बचाने के लिए क्योंकि लोग कहते हैं कि King मर चुका है। फिर मेलोडस कहता है कि मेरी ये इंजरी इतनी कुछ खास नहीं है, तुम लोग टेंशन मत लो। ऐसा बोल के वो जाता है हमारी प्रिंसेस के साथ थोड़ी बहुत बदतमीजी करने के लिए जो कि मैं दिखा नहीं सकता। वेल ऐसा बोल के वो खड़ा होता है, दो चार कदम आगे चलता है और ब्र उतने में हमारा भाई वहीं पे गिर जाता है क्योंकि वो अपने रूम में जाता है, कहता है कि मैं सो रहा हूं, लेकिन सोने की जगह वो जमीन पे गिरा हुआ रहता है। तो हमारी प्रिंसेस ये सब देख के टेंशन में आती है, कहती है कि ओ माय गॉड सर मेलोडस आपको क्या हो गया। मीनवाइल हमें दिखाते हैं अगले सीन में कि यहाँ पे होती है हमारी एक पर्पल गर्ल जो कि एक होली नाइट की अप्रेंटिस होती है। वो यहाँ पे आके मल्टीपल होली नाइट्स के मीटिंग में बैठ के उनसे बातें कर रही होती है और यहाँ पे बहुत अजीब अजीब टाइप के होते हैं। एक होती है कीड़े वाली गर्ल, आई मीन इसके मुंडी पे ही एक स्पाइडर बना हुआ है। फिर आता है मिस्टर एक्स बॉय, इसके बॉडी पे इतने सारे एक्स बने हुए हैं, आई मीन इसको तो मैं एक्समैन बोलने वाला हूँ। ये दोनों यहाँ पे बैठ के चेस खेल रहे होते हैं। तभी ये लड़की कहती है कि सर असल में हमें बहुत सारे प्रॉब्लम्स हो रहे हैं, यहाँ पे वो seven deadly sins के लोग फ्रीली घूम रहे हैं वगैरह वगैरह। और उतने में इसके पीछे आता है द इनविजिबल घंटी बॉय। घंटी बॉय यहाँ पे कहता है कि ओए तू टेंशन मत ले, हम लोग वियर्ड फैंग करके क्लैन को बिलोंग करते हैं, हम लोग असली होली नाइट है। मीनवाइल यहाँ पे एक और बंदा होता है जिसके मुंह पे मास्क एक रस्सी से बना होता है, तो ये रस्सी बॉय यहाँ पे बैठा होता है, बोलता है तुम टेंशन मत लो, अब हम लोग इस मेलोडस और बाकी लोग को संभालेंगे, अगर seven deadly sins सच में बाहर आ चुके हैं तो उन्हें हम संभालेंगे। मीनवाइल हम लोगों ने उस बंदे को तो पकड़ के रखा ही है, वो तो कुछ हमारा बिगाड़ ही नहीं सकता। और हमें तब दिखाते हैं कि बान की पूरी बॉडी को इन लोगों ने लकड़ियों से और तो और चेन से बांध के रखा होता है, उसकी बॉडी में बहुत सारी चीजों को धंसा के रखा होता है। और बान के पास होता है द फॉक्सिन, उसका उसके ऊपर टैटू बना होता है और बान का यहाँ पे दाढ़ी मूछ एकदम बड़ी बड़ी हो गई होती है, उसको इन लोगों ने बांध के रखा होता है। और बान को सुनाई देता है कि मेलोडस और बाकी लोग यहाँ पे निकल चुके हैं। मीनवाइल हमें दिखाते हैं कि एट माइल्स दूर हमारे हीरोज अभी भी होते हैं यहाँ से, जहाँ पे कुछ बच्चे लोग देखते हैं कि एक बड़ी सी लड़की यहाँ पे चल के आ रही है, कोई और नहीं, ये होती है हमारी डियान। डियान यहाँ पे आके इनसे पूछती है क्या किसी को पता है कि डॉक्टर कहाँ पे है, हमारे कैप्टन की हालत बहुत खराब है। यहाँ पे डियान पागल होकर हर जगह घूम रही होती है। तभी हमारी प्रिंसेस और हमारा पिगी यहाँ पे आता है और कहते हैं कि डियान तुम अकेले ऐसा नहीं कर सकती, तुम्हें हमें भी अपने साथ रखना चाहिए। तो डियान कहती है कि नहीं, मैं चाहूँगी डॉक्टर को ढूंढने की, तुम लोग टेंशन मत लो। मीनवाइल डियान यहाँ पे बैठती है क्योंकि प्रिंसेस उसको समझाती है, बोलती है कि तुम इतनी बड़ी हो तो लोग तुम्हें देख के डर रहे हैं, तो एक काम करो तुम यहाँ पे बैठी रहो, तब तक हम लोग जाते हैं और डॉक्टर को ढूंढ के आते हैं। इसके बाद हमें अगले समय दिखाते हैं कि ये जो हमारी मकड़ी वाली लड़की होती है ये एक फ्लाई को भेजती है और कहती है कि आह अब मेरा टाइम आ चुका है, मैं जाती हूँ इन पे हमला करने के लिए, ऐसे बोल के चार्ज अप करती है। मीनवाइल हमारी डियान यहाँ पे आराम से बैठी होती है और एक डॉक्टर के पास मेलोडस को लेके गई होती है हमारी प्रिंसेस। यहाँ पे ये डॉक्टर मेलोडस के मुंह में एक दवा डालता है जिसके वजह से मेलोडस सो रहा होता है और वो कहता है कि ये बंदे की हालत बहुत खराब है, अब तो किसी मिरेकल की वजह से ये बच सकता है, वरना इसका बचना ऑलमोस्ट नामुमकिन है। ऐसा बोल के डॉक्टर इनको टेंशन देता है यहाँ पे। और हमारी एलिजाबेथ उसके ऊपर बार बार कपड़ा रख के उसको ठीक कर रही होती है। फिर वो रोने लगती है, कहती है कि ये सब मेरी वजह से हुआ, अगर मैंने जिद नहीं की होती कि हमें seven deadly sin से मिलना है तो होली नाइट्स ने हमारे ऊपर हमला नहीं किया होता और इनकी ये हालत नहीं होती, उआ, उआ, ऐसे वो रो रही होती है। मीनवाइल यहाँ पे हमारी डियान कहती है कि कोई टेंशन की बात तो है नहीं, मुझे पता है कि मेलोडस उठ जाएगा। मीनवाइल हमें जाना चाहिए प्रिजन में और जाके देखना चाहिए कि बान वहां पे क्या कर रहा है, तो मैं जरा आगे निकलती हूँ, ऐसा बोल के डियान यहाँ से आगे बढ़ रही होती है। तभी हमारी डियान को रोकने के लिए प्रिंसेस आगे आती है। तो डियान कहती है कि ओए प्रिंसेस, तेरा काम है प्रिंसेस जैसे बन के रहना, तू फाइट वाइट नहीं कर सकती, जाके तू मेलोडस का ध्यान दे और वहां पे उसके सर पे गीली वाली पट्टी रख, वही तू कर सकती है। यहाँ पे लोग इस बात पे झगड़ा पकड़ा कर रहे होते हैं कि इतने में हम हमारा पिगी थोड़ा बहुत भड़कता है इसके ऊपर। तब डियान उस पर गुस्से से देखती है तो पिगी वहां पे शांत होता है। वेल इसके बाद हमारी प्रिंसेस बोलती है कि नहीं ऐसा नहीं है, मैं ध्यान रख सकती हूँ तुम सबका, मैं फाइट भी कर सकती हूँ। इसी बीच में हमारी डियान और तो प्रिंसेस के बीच में थोड़ा तू तू मैं मैं हो जाती है। फिर हमें यह मालूम पड़ता है कि असल में डियान हमारे मेलोडस को लेकर इतनी प्यारी क्यों बनी हुई है। रीजन ये होता है कि एक बार डियान ऐसे ही रास्ते पे चल के जा रही होती है कि उसके सामने बहुत सारे सोल्जर्स आते हैं जो उसको देख के उसके ऊपर हमला करने के लिए आगे बढ़ते हैं। वो लोग कहते हैं कि तुम एक बड़ी लड़की हो तो तुम हमारे लिए एक प्रॉब्लम है, तुमने ये गड्ढा किया है और तुमने हमारे एक साथी को इसमें लात मार के गिराया है, तो अब हम तुम्हें छोड़ेंगे नहीं, ऐसा बोल के वो लोग हमारी डियान के ऊपर हमला करने के लिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन उतने में वहां पे मेलोडस आता है और वो इन सब सोल्जर्स को मार के उनको अपने से दूर करता है। तो इस वक्त क्या होता है, इस वक्त हमारी डियान के दिल में मेलोडस के लिए प्यार बन जाता है और वो कहती है कि भले उस वक्त मैं मेलोडस से बहुत लंबी थी लेकिन मुझे ऐसा फील हुआ कि मैं और मेलोडस दोनों के दोनों एक ही हाइट के हैं, ऐसा हमारी डियान को लगता है उस वक्त। और ये बोल के उसको उस वक्त से हमारे मेलोडस से प्यार हो गया होता है और वो कहती है कि येलो बॉय अब से मेरा है। वेल यहाँ पे वो अपनी दुखद कहानी के बारे में बात कर रही होती है, अपने बालों को ट्वर्ल कर रही होती है और हमारी प्रिंसेस भी ये सब देख रही होती है। उतने में इन लोग को झटका लगता है क्योंकि इनको दिखता है कि सामने से एक ब्लैक कलर का क्लाउड इनकी तरफ उड़ के आ रहा होता है। ये लोग बोलते हैं कि बारिश वारिश होने वाली, लेकिन तभी इन लोग को मालूम पड़ता है ये बारिश नहीं, इसमें तो सबके सब कीड़े मकोड़े हैं और ये कोई छोटे मोटे कीड़े मकोड़े नहीं, एसिड फेंकने वाले कीड़े मकोड़े हैं। तो इनको देख के हमारे हीरोज यहाँ से दूर भागते बोलते हैं कि ये लोग जाने वाले हैं प्रिजन के ऊपर अटैक करने के लिए, तो हमें कैसे भी करके इनको रोकना पड़ेगा। लेकिन जो हमारी डियान होती है वो इनसे डरती है, कहती है कि नहीं नहीं नहीं, मुझे कीड़े मकोड़े से बहुत डर लगता है, I mean ब्रफ बहन तू इतनी बड़ी है कि तेरे तेरे लिए कीड़े मकोड़े एग्जिस्ट भी नहीं करने चाहिए और तू इन छोटे मोटे कीड़े मकोड़े से डर रही है। वेल तभी हमें ये मालूम पड़ता है कि इन कीड़े मकोड़ों को भेजा होता है हमारी स्पाइडर गर्ल ने। मीनवाइल हमारी प्रिंसेस और बाकी सब लोग यहाँ पे छुपे रहते हैं और डियान एकदम से टेंशन में पड़ी होती है। तभी प्रिंसेस भाग के जाती है मेलोडस को बचाने के लिए, लेकिन उसी वक्त हमारी डियान बोलती है कि नहीं नहीं नहीं, मुझे कीड़े मकोड़े बिल्कुल पसंद नहीं। ऐसा बोल के वो अपना अटैक यूज करती है और जमीन में से बहुत सारे बड़े बड़े स्पाइक्स निकालती है और ये सारे के सारे स्पाइक्स इन सब कीड़े मकोड़ों को मार देते हैं। और ये देख के हमारी बंदी कहती है कि ओ तो ये तुम्हारी ताकत है। उसी वक्त डियान अपने हाथ पे मुक्का मारती है और कहती है कि अब मैं इन सब बग्स को स्क्वॉश कर दूंगी। मीनवाइल हमारी मकड़ी गर्ल यहाँ पे आगे बढ़ती है और डियान भी लड़ने के लिए आगे जा रही होती है। वो जंप मारती है और देखते ही इनके सामने कौन खड़ा है और बोलते है ओए अगर तुम मेरे कैप्टन के लिए आ रहे हो तो मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी। मीनवाइल हमारी प्रिंसेस जाती है मेलोडस के रूम में और कहती है कि मेलोडस क्या तुम ठीक हो? उसे डॉक्टर यहाँ पे आते हैं और बोलते हैं कि मुझे लगता नहीं कि मेलोडस अब बच सकता है, क्योंकि उसको जो मैंने दवा दी थी उसके अंदर मैंने जहर मिलाया था। और उसी वक्त इनके आसपास एक आवाज आती है और वो कहता है कि आह डॉक्टर तुमने बहुत अच्छा काम किया है। ये सब देख के सब लोग टेंशन में आते हैं, बोलते हैं ये आवाज कहाँ से आ रही है, ये कौन है, कौन है? सब लोग यहाँ वहां देख रहे होते हैं और उसी वक्त इनके सामने प्रकट होता है हमारा मिस्टर एक्समैन। एक्समैन यहाँ पे आके कहता है कि मैं हूँ वियर्ड फैंग्स का बंदा, ओ प्रिंसेस तुम मेरे साथ चलो, मैं यहाँ पे तुम्हें लेने के लिए आया हूँ। और रही बात तुम्हारे मेलोडस की, तो वो तो मरने वाला है क्योंकि हमने उसे जहर पिला ही दिया है। फिर हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि यहाँ पे जो प्रिजन होता है उसके अंदर बान आराम से बैठा हुआ रहता है और वो कहता है कि आह अब बस अगर हमारे कैप्टन यहाँ पे है तो मैं यहाँ से निकल सकता हूँ। ऐसा बोल के वो फटाक से गेट को तोड़ता है और आगे निकलता है। लिटरली एक लात मार के वो गेट को तोड़ के बाहर निकलता है और उसके बॉडी में जो इतने सारे छेद होते हैं, इतना खून निकल रहा होता है, उन सबसे उसे, उससे कुछ फर्क ही नहीं पड़ता है। वो बाहर आता है और बोलता है कि मैं हूं बान, the fox sin of greed, और आज मैं बाहर निकला हूं मेरे कैप्टन से मिलने के लिए। फिर वो अपने पैर में से खिल्ले बिल्ले निकालता है और बोलता है कि आह भाई कितना वजन है इन सब का यार, मेरा सब खून वून बर्बाद हो रहा है। तभी यहाँ पे आती है पर्पल गर्ल, शान मारते हुए कहती है कि ओए तू कैसे बाहर आया, तू तो एक seven deadly sin है ना, मैं तुझे नहीं छोड़ूंगी, चल अपने सेल में वापस से घुस जा। तो वो कहता है नहीं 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 ऐसा नहीं हो सकता। वेल इसके बाद पर्पल गर्ल यहाँ के आंडू पांडू लोग को दूर फेंकते हुए बोलती है अब मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी बान, मैं तुम्हें खत्म करूंगी। ऐसा बोल के वो अपने स्वॉर्ड से आगे बढ़ती है, बान के ऊपर मल्टीपल अटैक करती है और बान पीछे घूम के बोलता है कि ओए तू तो मेरी बार्बर बन गई, तू तूने मेरे बाल और दाढ़ी मस्त काट दिए, अब देख मैं कितना हैंडसम दिख रहा हूँ, चल आज से तू मेरी हेयर ड्रेसर बन जाएगी। और मेरी इंजरीज वो सब तो कहाँ दिख रही है तुझे, मैं तो एकदम परफेक्टली फिट हूँ। तो यहाँ पे इसके सारे के सारे इंजरीज कैसे ठीक हो गए मुझे नहीं पता। वेल इसके बाद बान कहता है कि मेरे बॉडी पे सिर्फ एक ही इंजरी है और वो है ये वाला, जो कि मुझे मेरे कैप्टन ने दिया था। तो तुम समझ जाओ कि मेरे कैप्टन के दिए हुए इंजरी मेरे लिए बहुत स्पेशल होते हैं, तो अब मैं यहाँ से निकल रहा हूँ। वेल फिर इसके बाद हमारा एक्समैन लिटरली हमारे मेलोडस के ऊपर से चद्दर निकालता है और उसके तलवार को पकड़ने वाला होता है और कहता है ये तलवार अब मैं लूंगा क्योंकि ये तुम्हारे किसी काम में नहीं आने वाली है। वेल इसके बाद हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि कैसे फ्लैशबैक में बान और तो और मेलोडस दोनों के दोनों एक ड्रैगन को मार के उसके बगल में बैठे हुए थे और बातें कर रहे थे कैसे ये लोग कैप्टन और अच्छे खासे बंदे हैं seven deadly sins के। यहाँ पे लोग मजे से बैठे होते हैं, हमारा मेलोडस जूस पी रहा होता है और तभी हमारा बान उसके तलवार को हाथ लगाता है और तभी हमारा मेलोडस कहता है ओए बान तलवार को हाथ मत लगा, यही एक चीज जो मुझे गुस्सा दिला देगी और अगर तूने इसको हाथ लगाया तो मैं तेरे ऊपर बहुत हमला करूंगा, समझा ना। तो बान कहता है कि मैं यही तो चाहता हूँ कि तुम मेरे ऊपर हमला करो और मैं क्या ही चाहूंगा। और इस टाइम पे हम हमारी डियान सोई हुई होती है और वो अपनी नींद से उठ के बोलती है अरे ऐसा मत करो। उसी वक्त हमारा मेलोडस अपने तलवार से बान के ऊपर हमला करता है और उसको उसका लेजेंडरी स्कार देता है जो कि उसके गले के ऊपर हमेशा अटका हुआ रहता है और वो कहता है कि बान मुझे माफ कर दो लेकिन मैं तुम्हारे ऊपर हमला नहीं करना चाहता। इस वक्त हमें दिखाते हैं फ्लैशबैक एंड होता है और ये एक्समैन मेलोडस के हाथ से उसका टूटा हुआ तलवार निकालता है, लेकिन तभी मेलोडस उठता है और वो तलवार को पकड़ता है और पकड़ के उसके अंदर से ऐसी ऑरा निकलती है जिसको देख के सब लोग की हवा टाइट होती है। वो लोग बोलते हैं भाई ये ऑरा कहाँ से आ रहा है? और मेलोडस की आंखें खुलती है और उसके टकले पे एक अजीब सा सिंबल बना होता है जो देख के ये एक्समैन यहाँ से जंप मार के निकल लेता है। फिर हमारी प्रिंसेस बोलती है सर अब ठीक हो गए? तो, तो हमारा मेलोडस कहता है कि हाँ मैं ठीक हो गया, वैसे हम लोग है कहाँ पे? उसी वक्त पिगी बोलता है कि हम लोग यहाँ पे हैं वगैरह वगैरह ये वो। फिर मेलोडस अपने सब पट्टी वट्टी निकालता है, देखता है उसके बॉडी पे एक स्कार होता है जो कि उसको मिला होता है हमारे गिल थंडर से। फिर वो कहता है चलो मैं ठीक तो हूँ अभी तो हम लोग हमारे मिशन पे निकल सकते हैं, ऐसा बोल के वो बाहर निकलता है और एक्समैन यहाँ पे चल के जा रहा होता है। मेलोडस बोलते हैं कि मैं तुम्हें नहीं छोड़ने वाला हूँ एक्समैन, तुमने आखिर मेरे ऊपर हमला जो किया था। एक्समैन बोलते हैं अरे मैं माफी मांगता हूँ, मुझे छोड़ दो, ऐसा बोल के वो यहाँ पे एक्टिंग कर रहा होता है। उसी वक्त डॉक्टर यहाँ पे आता है और कहता है अरे प्लीज मिस्टर एक्समैन प्लीज आप मेरे बीवी बच्चे को छोड़ दो, मैंने आपकी सारी की सारी बात मानी, इसमें मेरी गलती नहीं कि वो पॉइजन से नहीं मरा, मैंने तो उसमें पॉइजन मिलाया था। यही मौके का फायदा उठा के एक्समैन यहाँ से निकल लेता है और वो हमारे मिस्टर डॉक्टर के पीछे आके उनको तलवार से भोग देता है और यहीं पर डॉक्टर का हो जाता है द डेड एंड. हमारी प्रिंसेस भाग के जाती है डॉक्टर से पूछती है डॉक्टर क्या आप ठीक हो, प्लीज मत मरिए। लेकिन उसी वक्त हमारा एक्समैन पीछे से आता है और हमारी प्रिंसेस के ऊपर हमला करता है। मेलोडस उसके अटैक को रोकता है और एक्समैन यहाँ से फिर से गायब हो जाता है। फिर वो वापस से एक्समैन पीछे से आके हमला करता है, मेलोडस उसके अटैक को रोकता है, फिर वो हमारी प्रिंसेस का हाथ पकड़ता है और उसको लेके भगा भगा के लेके जाता है। लेकिन लेकिन बार बार मिस्टर एक्समैन हमारे प्रिंसेस और तो मेलोडस के ऊपर हमला पे हमला कर रहा होता है। मेलोडस उससे बचने के लिए उसके अटैक को पैरी करता है और उसको दूर फेंक के मारता है और फिर यहाँ से वो लोग भाग के निकलते हैं। तभी एक्समैन कहता है तुम लोग मुझसे छुपा छुपी का खेल नहीं खेल सकते। मीनवाइल मेलोडस हमारे पिगी और तो प्रिंसेस को लेकर एक रूम में घुसता है, जहाँ पे घुसने वो लोग बैठ कर बातें बातें करते हैं कि कैसे हम यहाँ से निकलेंगे, क्या क्या अब हमें करना है, अब हम क्या करें, डोर किसी ने बंद किया नहीं। और तभी अचानक से एक्समैन हमारे मिस्टर मेली के पीछे आता है और उसके ऊपर हमला करने के लिए निकल लेता है। और तभी हमारा मेली कहता है अह तुम तो फंस गए, ऐसा वो जैसे ही बोलता है तो ये बंदा नीचे जमीन के गिरता है और वहां जाके फंस जाता है। और फिर हमारा मिस्टर मेलोडस उसके बाद जाके कहता है कि मुझे पता है तुम्हारी एबिलिटी कैसे काम करती है, तुम्हारी एबिलिटी के बीच में टाइम गैप है, तो मतलब तुम एक बार जब गायब हो गए तुम कुछ टाइम बाद ही वापस से पैदा हो सकते हो। तो यही बात है कि तुम मेरे पीछे आते हो और मेरे से आगे गायब होते हो, इसके बीच में एक गैप होता है, इसलिए मैंने वो टाइम का फायदा उठाया और तुमको इस खाई में गिरा दिया। और अब तुमने मेरे ऊपर हमला किया, प्लस तुमने मेरी एलिजाबेथ को टेंशन दिया, अब मैं तुम पे हमला करूंगा, ऐसा बोल के मेलोडस इसके ऊपर हमला करता है, उसको दूर फेंकता है बाहर जाके। तो हमारा मिस्टर एक्समैन बाहर गिरा होता है, मेलोडस मस्त चल के आता है, उसके बाद बोलता है कि ओए बहुत शाना बन गया तू, है ना। इतने में यहाँ पे एक घोड़ा आता है, उस घोड़े को देख के सब लोग थोड़ा टेंशन में आते हैं और उसी मौके का फायदा उठा के मिस्टर एक्समैन यहाँ से गायब हो जाता है, क्योंकि वो असल में इस घोड़े के ऊपर बैठ के निकल रहा होता है, वो इनविजिबल हुआ होता है, तो उसके पास टेलीपोर्टेशन की पावर नहीं होती है। फिर मीनवेल हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि यहाँ पे हमारी प्रिंसेस भाग के जाती है डॉक्टर के पास और उनकी बॉडी को पकड़ के रो रही होती है। डॉक्टर भी कहता है कि प्लीज मेरी बेटी को बचा लो, मुझे पता है कि मैं तुम्हारे साथ बहुत गंदा काम किया, लेकिन प्लीज मेरी बेटी को बचाओ। इस वक्त हमारी प्रिंसेस रो रही होती है और ऐसा बोलते बोलते डॉक्टर अपनी आखिरी सांसें लेके वहां पे निकल लेता है। तभी हमारा मेलोडस कहता है कि अब मैं जाऊंगा और इसकी बेटी को बचा के आऊंगा, चाहे कुछ भी हो जाए मैं इसकी बेटी को नहीं मरने दूंगा। फिर उसी वक्त मेलोडस को उसको हल्का सा एक फ्लैशबैक आता है जहां पे उसके सामने भी एक लड़की की ऐसी जान गई होती है और उसने उसको पकड़ के रोया होता है। वो कहता है कि मुझे बहुत दर्द होता है कि जब कोई अपना खत्म हो जाए तो मैं इसकी बेटी को बचा के रहूंगा। हमें दिखाते हैं कि एक्समैन घोड़े के ऊपर बैठ के दौड़ दौड़ के आगे जा रहा होता है और तभी वो पहुंचता है हमारे घंटी बॉय के पास और तो और हमारी स्पाइडर गर्ल के पास। इनके पास जाके वो बात करना स्टार्ट करता है। मीनवाइल यहाँ पे हमारा मेलोडस और तो और पिगी चल चल के जा रहे होते हैं अपने रास्ते में और प्रिंसेस पीछे से आती है इनसे बात करने के लिए और कहती है कि देखो मैंने तुम्हारा बैकपैक ठीक कर दे, अब इसके अंदर तुम तुम्हारे स्वॉर्ड को रख सकते हो। तो मेलोडस खुश होता है, कहता है कि चलो ये बहुत अच्छी बात है। उसी वक्त प्रिंसेस कहती है कि भले ही मैं एक नाइट नहीं हूँ लेकिन मैं तुम्हारे साथ फाइट करूंगी और इस किंगडम को प्रोटेक्ट करूंगी क्योंकि मैं इसकी प्रिंसेस हूँ और ये मेरा फर्ज बनता है। ये सब सुन के मेलोडस बहुत खुश होता है और ये लोग मस्त आगे बढ़ के जा, जा रहे होते हैं। खुशी खुशी ये लोग अपने रास्ते पर चल रहे होते हैं। तभी इनके सामने आती है डियान और इस वक्त डियान इनको देख के अपने हल्के से वश में होती है, वो एकदम नींद में होती है, कहती है कैप्टन आप कैसे हो, मैं कितनी खुश हूँ कि आप ठीक हो गए, मेरे को बहुत अच्छा लग रहा है। तो यहाँ पे हमारा कैप्टन इनसे बात कर रहा होता है, ये लोग मस्त वाले बातें कर रहे होते हैं, सब लोग अपना इन्फॉर्मेशन एक दूसरे को दे रहे होते हैं कि उसी वक्त इनके सामने घंटी बजती है और जैसी घंटी बजती है वैसी हमारी डियान को दिखता है कि हमारा जो कैप्टन है वो ट्रांसफॉर्म हो गया है घंटी बॉय में और वो उसके ऊपर हमला करने के लिए आगे बढ़ती है। और घंटी बॉय कहता है कि मैंने तुम्हारे सारे दोस्तों को दूर कर दिया है, अब तुम मुझसे नहीं बच सकती। ऐसा सुनने के बाद वो हमारे कैप्टन के ऊपर हमला करना स्टार्ट करते हैं और भाग भाग जाती है मेलोडस के ऊपर हमला करने के लिए। तो हमारा मेलोडस खड़ा होता है, बोलता है डियान तुम क्या कर रही हो, तुम्हें क्या हो गया। डियान अपने फाइटिंग स्टांस में आती है, बोलती है मैं तुम्हें नहीं छोड़ने वाली हूँ। तो इसी मौके का फायदा उठा के मैं मेलोडस हमारी प्रिंसेस को अपने गोद में ले लेता है और भागता है और डियान इनके ऊपर मल्टीपल मुक्के पे मुक्का हमला कर रही होती है। कि लोग भागते भागते पहुंचे तो इनके सामने एक बच्चा और एक बूढ़े अंकल आते हैं, तो ये उन लोग के सामने जाते हैं और उसको पकड़ के रोक लेते हैं ताकि डियान उनके ऊपर हमला न करे। फिर ये लोग एक क्रीक के पास छुपे हुए रहते हैं और डियान इनको ढूंढ रही होती है। मीनवाइल वो बच्चा रोते रोते हमारी प्रिंसेस को हग करता है, कहता है कि मुझे बहुत डर लग रहा है, हम तो बस शेपर्ड्स है, हमें बचाइए, हमारे साथ ये सब क्यों हो रहा है। तो मेलोडस बोलता है तुम टेंशन मत लो, इस सबको मैं संभालूंगा। ऐसा बोल के जाता है लड़ने के लिए डियान के साथ। लेकिन वापस से घंटी बजती है और इस वक्त मेलोडस को ऐसा लगता है कि डियान उस घंटी बॉय में कन्वर्ट हो चुकी है और यहाँ पे डियान को लगता है कि मैं मेलोडस घंटी बॉय में कन्वर्ट हो चुका है। तो ये लोग एक दूसरे घमासान युद्ध करते हैं जहां पे इनकी फाइट चल रही होती है, दोनों के दोनों एकदम इल्यूजन में होते हैं। मेलोडस डियान को मारता है, डियान मेलोडस को मारती है और बहुत मस्त फाइट चल रहा होता है। यहाँ पे वो अपने पावर को यूज करती है, हर जगह पत्थर लेके आती है, मेलोडस उसके पत्थर को तोड़ता है और ये लोग आगे आगे बढ़ रहे होते हैं। फिर मेलोडस अपना अल्टीमेट अटैक मारता है, उसके पत्थर को तोड़ता है, लेकिन डियान उसको मुक्का मार के दूर फेंकती है और यहाँ पे दूर से हमारी मकड़ी गली सब देख के हंस रही होती है, कहते कि तो बड़ा मस्त सीन है, मेरे को बड़ा मजा आ रहा है। मीनवाइल यहाँ पे घंटी बॉय के बगल में बैठी होती है हमारी प्रिंसेस, वो बोलती है घंटी वाले बच्चे तुम क्या कर रहे हो। तभी हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि यहाँ के सारे के सारे सोल्जर्स एकदम से शर्म कर रहे होते हैं और ब्लश कर रहे होते हैं क्योंकि उनके सामने हमारी पर्पल गर्ल एकदम से बैठी होती है जिसका आर्मर वार्मर सब कुछ चोरी हो गया होता है, क्योंकि उसके आर्मर को चोरी किया होता है बान ने, बान ने उसको पकड़ा होता है, उसका आर्मर चोरी किया होता है और वो निकल गया होता है वहां से। लेकिन वो आर्मर उसको फिट नहीं होता तो बान ऐसे ही नागड़ा अपने पैंट पहन के चल के जा रहा होता है। तभी उसके सामने मिस्टर रस्सी वाला बंदा आता है और वो बोलता है कि ओए बान, मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा, तू यहाँ से नहीं जा सकता। फिर हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि रस्सी वाला बंदा बान के पास जाता है और कहता है कि ओए the fox sin of greed, मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा और मैं अभी तुझे खत्म करने वाला हूँ। ऐसा बोल के वो बान के पास स्माइल वाइल करता है और उसके सीने के बीचों बीच एक रॉड घुसेड़ देता है, जिसकी मदद से बान के मुंह से बहुत खून निकलता है और वो ऑलमोस्ट अनकॉन्शियस हो चुका होता है। वेल, इसके बाद हमारा ये पट्टियों वाला बंदा हमारे बान के ऊपर हमला करके उसको बोलता है कि तुम तो कुछ सीखे ही नहीं इतने सारे सालों में जब से तुम यहाँ पे बंद थे, है ना, fox sin of greed. Meanwhile यहाँ पे मेलोडस और तो और हमारी बिग गर्ल के बीच में फाइट चल रही होती है। इन लोग की फाइट लगातार चल रही होती है, लोग रुके ही नहीं है। तभी अचानक से यहाँ पे घंटी बजने की आवाज आती है क्योंकि छोटा बच्चा जाता है और हमारी प्यारी सी प्रिंसेस को हग करता है, जिस वजह से इन लोग का ये भ्रम और इल्यूजन टूटता है। लोग बोलते हैं अरे यहाँ पे हो क्या रहा है। उसी वक्त बच्चा भाग भाग के जाता है डियान से बात करने के लिए और बोलता है कि आप कितनी क्यूट दिख रही हो। ऐसा बोलते बोलते वो वापस से अपने हाथ में वो घंटी बजाता है और उसके साथ ही साथ सब लोग यहाँ पे फाइट करना फिर से स्टार्ट करते हैं। फिर ये बच्चा भागते भागते अपने अंकल के पास जाता है और फिर से ये घंटी बजती है और बाकी लोग अपने होश में फिर से आते हैं। उसी वक्त स्पाइडर गर्ल यहाँ पे चल के आती है, कहती कि ओए प्रिंसेस, तुझे क्या लग रहा है कि तू बच के निकल जाएगी? ऐसा बोल के वो यहाँ पे अपने मल्टीपल कीड़े मकोड़ों को फेंकती है, जिसकी वजह से यहाँ पे लिटरली एक कीड़े मकोड़े का स्टॉर्म आ रहा होता है, जो देख के लोग टेंशन में आते हैं क्योंकि उसने यूज किया होता है स्टॉर्म वाला अटैक। मीनवाइल बाकी ये छोटा बच्चा बच के भागता है कहीं और। तो हमारी प्रिंसेस बोलती है अरे क्या हो रहा है यहाँ पे, ये सब क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है? उसी वक्त वो स्टॉर्म जाता है उस बच्चे के पास और उसको पकड़ के अटका देता है। तो प्रिंसेस चल के जाती है उस बच्चे को बचाने के लिए, कहती है कि मैं यहाँ की प्रिंसेस हूँ तो मैं इसे नहीं छोड़ूंगी। ऐसे बोल के वो अंदर स्टॉर्म के घुसते और ये मल्टीपल कीड़े मकोड़े हमारी प्रिंसेस के बॉडी को काटना स्टार्ट करते हैं। उसके बॉडी में मल्टीपल खून खरोच लग चुके होते हैं। फिर वो चल के जाती है बच्चे के पास, उसको हक करती है और बोलती है तुम टेंशन मत लो। उसी वक्त ये वाली मकड़ी वाली बंदी अपने अटैक को गायब करती है और बोलती है कि आह। उसी वक्त बच्चा कहता है कि अरे यार प्रिंसेस, तुम अपने जान की बाजी लगाओगी एक रैंडम बच्चे के लिए। हाँ, ऐसा तो मैंने सोचा नहीं था, लेकिन ठीक है। ऐसा बोल के वो बच्चा ट्रांसफॉर्म होता है और वो बनता है घंटी बॉय में। व्हाट, ये बच्चा ही घंटी बॉय था और इसके घंटी की वजह से यहाँ पे इल्यूजन हो रहा था। उसी वक्त कहता है कि मैं यहाँ पे तो बस एक सेवन डेडली सिन के बच्चे को पकड़ने के लिए आया था। ऐसा बोल के वो हमारी प्रिंसेस का मुंडी पकड़ता है और उसको दूर फेंक के मारता है। उसके बाद वो हमारे पिग के टकले पे भी जोर से मारता है, उसके नाक से खून निकलता है। इसके बाद वो लड़की कहती है कि ओए तुम ऐसा नहीं कर सकते। उसी वक्त हमारा ये घंटी बॉय अपने वो स्टाफ से लेके हमारी प्रिंसेस के मुंह पे दे मारता है और उसको कहता है कि तुम्हें पता भी है कि मैंने ये सब कैसे किया, मेरे घंटी की वजह से इन लोग के ऊपर इल्यूजन चल रहा है, अब तुम टेंशन मत लो प्रिंसेस एलिजाबेथ। और इस वक्त हमारी प्रिंसेस की हालत बहुत खराब होती है, उसकी पूरी बॉडी पे खरोच लगे होते हैं, लेकिन तभी हमें दिखता है कि घंटी बॉय की घंटी गायब हो चुकी होती है क्योंकि हमारी प्रिंसेस ने वो घंटी को तोड़ दिया होता है। और वो कहती है कि अब मैं बच सकती हूँ। ये देख के घंटी बॉय गुस्से में जाता है प्रिंसेस के ऊपर हमला करने, लेकिन जैसे ही वो मुक्का मारने वाला है उसी वक्त यहाँ पे मेलोडस आता है गुस्से में और वो घंटी बॉय के हाथ को पूरा मरोड़ दे देता है, उसका आर्मर तक फट जाता है। फिर वो हमारी प्रिंसेस को पकड़ता है मेलोडस और कहता है कि तुमने बहुत गलत किया। उसी वक्त घंटी बॉय भागता है और वो हमारे मेलोडस के ऊपर एक लात मार के उसको दूर फेंकता है। फिर वो मल्टीपल अटैक करता है मेलोडस को और उसका मुंडी को पकड़ के ऊपर लेकर आता है और कहता है कि ओए अब तो तू नहीं बचेगा छोटे बच्चे। लेकिन इस वक्त मेलोडस गुस्से में रहता है, वो एक मुक्का मारता है और घंटी बॉय यहाँ से दूर गायब होता है। मीनवाइल मकड़ी वाली बंदी भी अपना काम करने के लिए आगे बढ़ती है, लेकिन हमारी डियान यहाँ पे आके उसको रोकती है और घंटी बॉय तो दूर जाके उड़ के एक बड़े से पत्थर में लगता है। फिर वो खड़ा होता है, लेकिन वहां पे मेलोडस पहुंचता है और उसको मुक्का मार के तोड़ना स्टार्ट करता है। वो बोलता है तुमने बहुत गलत किया इस वक्त। इस वक्त मेलोडस एकदम गुस्से में आगे बढ़ता है और घंटी बॉय को एक मुक्का मार के उसका आर्मर फोड़ देता है। तभी घंटी बॉय बोलता है कि ये मेरा असली आर्मर नहीं है, मेरा असली आर्मर तो मेरे एब्स है। ऐसा बोल के वो अपने एब्स को ब्राउन कलर का करता है और बोलता है कि अब देखो मेरा रियल आर्मर आ चुका है। लेकिन हमारा मेलोडस अगले ही मुक्के में घंटी बॉय को ऐसा मारता है कि भाई उसके कान, मुंह और नाक हर जगह से खून निकलता है और घंटी बॉय का हो जाता है बाय बाय गुड नाइट। एक सिंगल मुक्के में उसने घंटी बॉय को मार दिया। ये सब देख के यहाँ के रॉयल गार्ड्स भागते हैं। मीनवाइल यहाँ पे हमारा बान इस पट्टियों वाले बंदे के सामने खड़ा होता है और उससे मल्टीपल बातें कर रहा होता है। कहता है कि ओह इतने टाइम तक मैं जिंदा कैसे था, लमाओ मैं मर ही नहीं सकता। ऐसा बोल के वो अपने सीने के अंदर से रॉड को बाहर निकालता है और बोलता है कि अब तुम्हारा टाइम आ चुका है। ऐसा बोल के वो उसी रॉड को पकड़ के हमारे इस पट्टी वाले बंदे के सीने में घुसड़ देता है और कहता है कि अब ये किंगडम को मैं ओवरथ्रो करूंगा, तुम्हें ऐसा लगता है ये सब काम मेरा नहीं तुम्हारा है होली नाइट्स, अब मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। फिर वो उसको मार के वहां से निकलता है। मीनवाइल यहाँ पे हमारी डियान ने भी मकड़ी वाली बंदी के ऊपर लात मार के उसको खत्म कर दिया होता है। तो इन लोगों ने ये वियर्ड ट्रायंगल वाले लोगों को तो मार दिया होता है। इसके बाद ये लोग जाते हैं हमारी प्रिंसेस के पास और पूछते हैं कि प्रिंसेस क्या तुम ठीक हो? प्रिंसेस बोलती है हाँ मैं तो ठीक हूँ, लेकिन मेलोडस क्या सर बान से मिलने जा रहे हैं, हमने एक प्रॉमिस किया था। ये सब सुन के डियान कहती है कि हाँ वो हम करेंगे, लेकिन अभी हम लोग को आपको ट्रीट करना चाहिए, हम लोग बैशन प्रिजन में जाने वाले हैं, आप टेंशन मत लो। तभी हमारी प्रिंसेस कहती है कि मैंने मेरा माइंड बना लिया कि मैं कितनी भी घायल रहूं, लेकिन मैं सर मेलोडस और आप सब seven deadly sins को फॉलो करूंगी। तो ये सुन के हमारी प्यारी सी डियान कहती है कि ठीक है मैं समझ चुकी हूँ, अब तुम आओ मेरे बैग में बैठ जाओ। मीनवाइल यहाँ पे ये बूढ़ा आदमी चल के जा रहा होता है अपनी जान बचा के, लेकिन उसी वक्त हमारा पिगी यहाँ पे आके इसको रोकता है। तभी वो कहता है अरे नहीं मैं तो फंस गया था, प्लीज प्लीज मुझे छोड़ दो। लेकिन उसी वक्त हमारी डियान यहाँ पे आती है, मकड़ी गर्ल को पकड़े कहती है कि देखो इसकी मैंने जो हालत की वो तुम्हारी भी करूं। तो ये देख के वो बंदा शांत होता है। वेल इसके बाद हमारे हीरोज पहुंच जाते हैं उसी प्रिजन के पास जहां पे इन लोगों ने उस बच्ची को बांध के रखा होता है जो कि होती है डॉक्टर की बेटी। तो ये लोग कहते हैं कि डियान तुम थोड़ा बाहर वेट करो, हम लोग तब तक अंदर जाके आते हैं। तभी ये लोग अंदर घुसते हैं। मीनवाइल हमें दिखाते हैं कि यहाँ पे हमारा एक्समैन खड़ा होता है हमारी पर्पल गर्ल के साथ। तभी एक्समैन बोलता है कि देखो मेरे पास एक स्पेल है, स्पेल का बॉल वो जमीन पे फेंकता है और हर जगह पे पर्पल कलर का ऑरा घुस जाता है और वो कहता है कि ये एक सीलिंग स्पेल है, अब ये लोग इसके अंदर से बाहर नहीं आ सकते, अब ये लोग अंदर जाके फंस चुके हैं। मीनवाइल हमारे हीरोज अंदर घुसते तो उन लोग को दिखता है कि डॉक्टर की बेटी यहाँ पे एक जेल में बंद होती है। तो वो लोग डॉक्टर की बेटी के पास जाते हैं, डियान वो तोड़ती है जेल और फिर वो डॉक्टर की बेटी को अपने बैग में बंद करती है, जहां पे उसके साथ होती है कोई और नहीं हमारी प्रिंसेस। मीनवाइल यहाँ पे बान एंट्री लेता है। बान को देख के मेलोडस उसको गुस्से में देखता है, बान मेलोडस को गुस्से में देखता है, लेकिन ये दोनों एक दूसरे को देख के मस्त खुश होते हैं और बोलते हैं कि कैप्टन बान, ऐसा बोल के दोनों मस्त डांस करते हैं, खुशी खुशी नाचते हैं, एक दूसरे के पास आते हैं, हाथ से हाथ ताली मारते हैं और एकदम खुश होते हैं। सब कुछ मस्त मस्त हो रहा है। लेकिन उतने में हमारा बान जोर से मुक्का मार के हमारे मेलोडस को दूर फेंकता है और बोलता है अब मुझे मारो मुझे मारो। तो मेलोडस भाग के जाता है और वो बान को मुक्का मारता है और ऐसे ही लोग पूरे जेल को तोड़ना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे इनकी लड़ाई चल रही होती है, मजे कर रहे होते हैं और ये लोग फिर मस्त ताली बिली मार के पूरे के पूरे जेल को तोड़ रहे होते हैं। ये लोग यहाँ पे आर्म रेसलिंग करते हैं, पता नहीं क्या क्या करते हैं और डियान और बाकी सब लोग नीचे गिरने लगते हैं। और इसी के साथ वो बैरियर तो गया तेल लेने। भाई इन लोगों ने लिटरली यहाँ पे फाइट करके पूरे के पूरे प्रिजन को तोड़ दिया। ये देख के एक्समैन टेंशन में यहाँ से गायब होकर निकल लेता है, लेकिन हमारी पर्पल गर्ल को जान बचा के भागना पड़ता है। फिर हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि हमारी डॉक्टर की बेटी जाती है और अपने डॉक्टर फादर को हक करती है, लेकिन पता नहीं कैसे उसके डैड अब तक खत्म नहीं हुए होते हैं। वो कहते हैं कि मुझे नहीं पता कि मैं जिंदा कैसे हूँ, लेकिन जब मैं ठीक हुआ तो मुझे दिखा कि मेरे बॉडी पे ये वाला स्कार बना हुआ था। तो ये लोग इस स्कार को गिल थंडर के स्कार के साथ कंपेयर करते हैं जो कि दिया होता है मेलोडस को गिल थंडर ने। डॉक्टर की बेटी अपने फादर को देख के बहुत खुश होती है, कहती है कि डैड मैं ठीक हूँ। इसके बाद मेलोडस यहाँ से निकलने वाला होता है कि तभी डॉक्टर कहता है कि प्लीज मुझे तुमको thank you बोलने का मौका दो, मैं तुम्हारे लिए रात को मस्त पार्टी करने वाला हूँ। फिर यहाँ पे बान मस्त बेड पे सो रहा होता है और मीनवाइल बाहर बैठ के हमारी डियान और तो और मेलोडस बातें कर रहे होते हैं। तभी हमें दिखता है कि हमारी जो प्रिंसेस होती है वो भी अपने नींद से उठती है और डियान उसके ऊपर ध्यान रख रही होती है। इसके बाद रात के टाइम पे लोग मस्त पार्टी वार्टी में बैठे होते हैं, बातचीत करते हैं। तभी हमारा मेलोडस पूछता है कि बान तुम्हें ये शर्ट कहाँ से मिला? तो बान बोलता है बस मैं रास्ते पे चलते हुए आ रहा था और मुझे दिखा कि एक आदमी ने पहन कर रखा तो मैंने उसे गायब कर लिया, बस छोटी मोटी चीजें और कुछ नहीं। इसका ये मतलब है कि भाई बान तो चोर है एक नंबर, लेकिन भाई ये शर्ट और जैकेट इसके ऊपर मस्त सूट कर रहा है। बाद में ये लोग सब बातें बातें करते हैं और बान को शौक लगता है, वो टॉकिंग पिग को देखे बोलते हैं ओ my God ये पिग बात कर सकता है नन्नी, ऐसा बोल को जाता है पिग के पास। फिर ये लोग कहते हैं कि चलो अभी हमें King को ढूंढना है। तभी इनको लगता है कि शायद से King खत्म हो चुका है, लेकिन बान बोलते हैं नहीं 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 मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि King ही ये पिग है, क्योंकि पिग को किसी ने कर्ज दे दिया होगा और वो King बन गया होगा। तभी वो बोलते हैं नहीं नहीं मैं तो सर हॉक हूँ और मैं यहाँ पे सब कचरा खाने का काम करता हूँ। फिर इसके बाद डॉक्टर और उसकी बेटी यहाँ पे सबके लिए खाना लेके आती है और ये लोग मस्त खाना खाते हैं। डॉक्टर की बेटी मस्त हमारी डियान को एक बड़ा सा कबाब देती है और वो मजे से खा रही होती है। सब लोग यहाँ पार्टी वार्टी करते हैं, खुशी खुशी बैठे रहते हैं और बान पता नहीं क्यों लेकिन पिगी के ऊपर बैठ के उसको हर जगह घुमा रहा होता है। सब लोग यहाँ पे मजे से खाना खा रहे होते हैं। मीनवाइल डियान पता नहीं क्यों हमारे मेलोडस का मुंडी चबा रही होती है यहाँ पे, मुझे भी नहीं पता। इसके बाद सब लोग थक जाते हैं, ये लोग कहते हैं कि चलो भाई अब सब कुछ सही हो गया। लेकिन उसी वक्त हमारी डियान बोलती है कि प्रिंसेस मुझे तुम्हारे साथ फाइट करके अच्छा लगा मेलोडस सर के लिए, क्योंकि तुम बहुत बैडएस हो, तो तुम और मैं आपसे दोस्त बन सकते हैं। लेकिन हाँ कैप्टन का हार्ट तो मैं ही जीतने वाली हूँ, ऐसा कह के इन लोग के बीच में बातचीत चलती होती है। फिर इसका ये मतलब है कि इन लोग के बीच में अच्छी खासी दोस्ती हो चुकी है। तभी रात को यहाँ पे तारे गिरने लगते हैं। ये देख के सब लोग खुश होते हैं, कहते हैं भाई इतने सारे तारे एक साथ कैसे गिर रहे हैं, क्योंकि ये एक तारे नहीं, ये लिटरली एक फाइट हो रहा होता है ऐसा दिख रहा होता है। तभी हमें दिखता है कि दूर से बहुत सारे लोग इन सबको देख रहे होते हैं और अजीब से लोग इनको देख के स्माइल कर रहे होते हैं। एक फ्लाइंग बॉय होता है, हमारा पिंक बॉय होता है जो कि किल थंडर होता है, एक लिपस्टिक वाली लेडी होती है, मल्टीपल सोल्जर्स होते हैं जो लोग इन सबको देख रहे होते हैं। सब लोग कहते हैं कि तो मस्त हो रहा है, कुछ ना कुछ तो होने वाला है। मीनवाइल हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि एक नया पिंक बॉय होता है जिसके साथ में एक बच्चा बैठा होता है और उस बच्चे के पैर में भी एक सेवन डेडली सिन का सिंबल होता है और उसको ये लोग King कहते हैं। लेकिन King तो एक मोटा आदमी था, तो ये बच्चा कैसे बन गया मुझे नहीं पता, मुझे कुछ नहीं पता। फिर हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि एक यंग बान जो कि बहुत टाइम पहले एक बड़े से पेड़ के ऊपर चढ़ के जा रहा होता है और जब वो पेड़ के ऊपर चढ़ता है तो कहता है कि आह मैं फाइनली पहुंच गया द फाउंटेन ऑफ यूथ के पास। अब जब मैं इसका जूस पीऊंगा तो मैं हमेशा के लिए जिंदा रहूंगा और मैं कभी मरूंगा नहीं। और लोग कहते हैं कि यहाँ पे कोई बूढ़ी औरत इसको गार्ड करते रहती है, देखा जाएगा कौन सी बूढ़ी औरत है, मैं तो उसे आराम से संभाल लूंगा। ऐसा बोल के हमारा बान जिसने येलो कलर कपड़े पहने होते हैं वो आगे बढ़ता है। तभी यहाँ पे एक छोटी बच्ची आती है और वो कहती है कि तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो, तो ये कहता है कि मैं तो यहाँ पे जूस पीने आया हूँ। तो वो कहती है अच्छा चलो तुम यहाँ से निकलो, मैं इसको गार्ड कर रही हूँ। ऐसा बोल के वो अपना मैजिक अटैक यूज करती है और बान को नीचे फेंक देती है और उसी वक्त बान अपने नींद से भी उठता है। इस वक्त मैंने एक चीज नोटिस है कि बान के चेहरे पे कोई स्कार नहीं था। मीनवाइल हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि हमारा मेलोडस भी सो के उठता है और वो एलिजाबेथ के साथ उसके बेड पे होता है, लेकिन इस वक्त उसकी पूरी बॉडी बंदी हुई रहती है। I wonder किसने इसको बांध के रखा है। तभी हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि हमारे मेलोडस को बांध के रखा होता है हमारे पिगी ने, ताकि वो हमारी एलिजाबेथ के साथ कुछ भी मस्ती वस्ती न करे। वेल, उसके बाद हमारा यहाँ पे बान उठता है, कहता है कि कैप्टन मुझे कुछ खाने को दो, तुम्हारा कुकिंग बहुत बेकार है, इसके लिए अब से खाना मैं बनाऊंगा, लेकिन हाँ जूस तो देते दो कम से कम मुझे। तो ये जूस पीता है लेकिन जूस पूरा इसके मुंह पे उड़ के आता है। फिर इसके बाद ये लोग बैठ के बातें बातें करते कि इनको आगे कहाँ जाना है। तभी इनको स्ट्राइक होता है कि इनको नेक्रोपोलिस जाना पड़ेगा अगर इन लोगों को एक खत्म हुए इंसान को लेके आना है, क्योंकि इस वक्त बातें चल रही है कि जो इंसान खत्म हो चुका है वो है King. तो ये लोग यहाँ पे बातें बातें करते हैं कि अगर King जिंदा नहीं है तो हमें नेक्रोपोलिस जाके उसे वहां से लेके आना पड़ेगा। मीनवाइल यहाँ पे हमारा बान अभी भी सपने देख रहा होता है कि वो कैसे जूस पिया था उसने वो टाइम पे, वो पेड़ के ऊपर लटका हुआ रहता है, चढ़ के जाता है ऊपर, ये लेडी उसको नीचे फेंकती है, वापस ऊपर चढ़ता है, वो छोटी बच्ची उसको नीचे फेंकती है। बार बार यही सब चीजें चलती रहती है। यहाँ पे मल्टीपल मशरूम होते हैं, सब कुछ होता है और ये वो कहती है कि तुम कब तक ये सब करते रहोगे। तो बान कहता है कि मुझे तो बस वो जूस पीना है। ऐसा बोल के वो अपना ननचक्स बाहर निकालता है और उसके ऊपर मैजिक यूज करके इस लड़की को घेरा बना के उसका जूस अपने पास लेके आता है और पीने ही वाला होता है। तभी ये लड़की अपना मैजिकल पावर यूज करती है और सब पेड़ के वाइन्स यहाँ पे आते हैं, हमारे बान को पकड़ते हैं और उसके हाथ से जूस लेके निकल लेते हैं। तभी वो कहती है तुम कब तक यही करोगे, सबके सब इंसान बहुत शेल्फिश होते हैं, मैं तुम्हें ये नहीं दूंगी। तो बान कहता है ठीक है, अगर ऐसी बात है तो मैं नहीं लूंगा ये जूस, मैं यहाँ से निकलता हूँ। तभी वो अपने पावर यूज करते हुए देखती कि बान असल में सच बोल रहा होता है। तो वो कहती है तुमने इतना जल्दी गिव अप क्यों करे? तो बान कहता है कि अब मैं क्या ही करूं, अब जब मैं चोर हूं और तुमने मुझे मना कर दिया तो मैं नहीं चोरी करूंगा, ठीक है। ऐसा बोल के बान वहां से निकलता है। इसके बाद बान वापस से सो रहा होता है और चलते चलते इन लोग की टीम पहुंच जाती है एक नई जगह पे जो नेक्रोपोलिस के बहुत पास वाली एरिया होती है। यहाँ पे लोग खड़े होते हैं, आपस में बातचीत करते हैं कि अब हमें क्या करना है, कैसे करना है और कहाँ जाना है। तभी हमारा मेलोडस कहता है कि अब तुम लोग एक काम करो, तुम लोग मेरे लिए कस्टमर लेकर आओ मेरे इस रेस्टोरेंट के लिए, ठीक है। बान तुम खाना बनाओगे और ओए मेरी बड़ी लड़की तुम बहुत क्यूट हो, इसलिए तुम लड़कों को लेकर आओगे। मीनवाइल बस हमारे यही सब काम है, मैं और एलिजाबेथ साथ में बैठ के टाइम पास करेंगे। ये सुन के हमारी डियान जो कि बड़ी लड़की होती है वो हमारे मेलोडस को पकड़ते हुए बोलती है thank you so much कि आपने मुझे क्यूट कहा वगैरह वगैरह ऐसा करके। फिर बान यहाँ पे चल के जा रहा होता है अपने रास्ते पे और हमारी बड़ी लड़की सब लोग को बुला रही होती है, लेकिन कोई यहाँ पे आता ही नहीं है। तभी बान जैसे चलते हुए आगे बढ़ता है तो उसको दिखता है कि एक बच्चा यहाँ पे बैठा होता है। वो उस बच्चे के पास जाता है बात करने के लिए, लेकिन वो बच्चा बेहोश होकर गिरने लगता है। मीनवाइल यहाँ पे रेस्टोरेंट के अंदर सब लोग बातें बातें कर रहे होते हैं। हमारी प्रिंसेस बोलती है कि सर आपको क्या लगता है King कैसे इंसान थे और वो कहाँ पे है? तो हमारा मेलोडस कहता है King तो बहुत अच्छा था यार, and I am pretty sure कि वो मरा नहीं होगा। एक बार King ने बहुत सारे प्लशी टॉयज लेके आए थे जो कि हमारे बान ने बच्चों से चोरी किए थे। वो देख के King रोने लगा था और उसने बान के साथ झगड़ा करके उन सब के सब प्लशी को लेके जब बान सो गया तो सब बच्चों को वापस लौटा दिए। इसलिए King का दिल तो बहुत बड़ा था, भले ही वो दिखने में खतरनाक है लेकिन King अच्छा है। फिर ऐसे ही King रास्ते में उड़ता रहता था, हर जगह चलता रहता था। वो भले ही बहुत मोटा सा और भद्दा दिखता है लेकिन अभी उसके पास उड़ने की ताकत है। ये सब सुन के हमारी प्रिंसेस को बहुत अच्छा लगता है। वो कहती है King तो बहुत अच्छे इंसान लग, लग रहे हैं मुझे, लेकिन हाँ बान और King हमेशा फाइट करते रहते थे क्योंकि वो दोनों बहुत अच्छे दोस्त थे, यही इनकी बात थी। और भाई ये बैक स्टोरी वाला बान मुझे कुछ ज्यादा ही अच्छा लग रहा है क्योंकि इसका हेयर स्टाइल देखो बहुत मस्त है। मीनवाइल हमारी बड़ी, बड़ी लड़की कहती है कोई उसके पास आ ही नहीं रहा है उसका कस्टमर बन के। तभी हमें ये दिखता है कि जो ये छोटी लड़की होती है वो असल में बेहोश होकर गिर चुकी होती है। तो बान उसको उठा रहा होता है। तभी उसका बड़ा भाई यहाँ पे आता है बोलता है ओए मेरी छोटी बहन से अपने हाथ दूर रख अजीब से आदमी। फिर ये सब देख के हमारा बान कहता है कि मैंने तेरी बहन के ऊपर हाथ नहीं रखा, मैं सिर्फ उसकी मदद कर रहा हूँ, और अगर तू उसका बड़ा भाई तो इस क्वेश्चन का आंसर दे, तेरी बहन ने अच्छे से खाना कब खाया था? वो कहता है कि ओए मेरी बहन से दूर हो। अबे आंसर देना मेरे भाई, आंसर नहीं देता ये, और ये जाता है और ये पता नहीं क्या पिच फोक लेके हमारे बान के छाती में घुसड़ देता है। तभी वो लड़की उठती बोलती भैया आपने क्या किया, ये बंदा मेरा हेल्प कर रहा था। तो बान वो अपने अंदर से निकालते हुए कहता है छोटे बच्चे मुझे लगता है कि तुमने और तुम्हारी बहन ने बहुत टाइम से खाना नहीं खाया है, वेल और ये जो मुझे खाओ हुआ है वो तो ठीक हो गया। तो ये सब देख के वो बच्चा कहता है प्लीज मुझे माफ कर दो, मुझे पता नहीं था कि आप मेरी बहन की मदद कर रहे हो, अब मुझे बताइए कि मैं मेरे सिंस को कैसे ठीक करूं। तभी बान कहता है सिंस सिंस को ठीक करना कोई छोटी मोटी बात नहीं होती है, लेकिन हाँ मैं तुम्हें माफ कर दूंगा। उसी वक्त यहाँ पे एक छोटा बच्चा आता है उड़ते हुए और वो अपना स्पीयर लेके बान के सीने में भोंक देता है और बान के मुंह से खून निकलता है। ये सीन बहुत बैडास होता है और ये बच्चा कहता है आह ये तो बहुत टचिंग रियूनियन है ना हमारा बान the fox sin of greed. ये बच्चा शायद से King है क्योंकि पिछली बार भी इसको King करके एड्रेस किया गया था। उसके बाद हमारा बान बोलता है तुम कौन हो, मुझे समझ में नहीं आ रहा। और उसी वक्त ये बच्चा हमारे बान के सीने को पूरी तरह चीर के अगले साइड से फाड़ के बाहर निकलता है अपने स्पीयर के साथ और वो स्पीयर के ऊपर खड़ा होता है, बोलते हैं आह मेरा नाम मैं तुम्हें नहीं बताऊंगा बान द अनडेड। तो ये बोलते हैं तुम्हें देख के मुझे लग रहा है मैं तुम्हें कहीं ना कहीं तो देखा है, लेकिन बच्चे तुम हो कौन? वेल तभी ये बच्चा कहता है कि अगर तुम मुझे नहीं जानते तो कम से कम तुम अपने सिन को तो जानते हो ना, the fox sin of greed. Well ये सब सुन के हमारा बान बोलते हैं क्या बात कर रहा है तू। उसी वक्त बच्चा कहता है कि हाँ तुमने तुम्हारे ग्रीड के लिए उस लड़की को मरवा जो दिया था क्योंकि तुम्हें फाउंटेन ऑफ यूथ चाहिए था, ये सुन के भाई बान को गुस्सा आता है। बान कहते हैं बच्चे लोग यहाँ से निकलो। ऐसा बोल के वो लड़ने के लिए आगे बढ़ता है और तभी बान और हमारे इस उड़ते हुए बच्चे के बीच में फाइट होती है। बान उसके ऊपर अटैक करता है, बच्चा डॉच करके निकलता है, लेकिन बच्चा हवा में फ्लोट करते करते मल्टीपल अटैक्स करता है अपने स्पीयर से और बान उन सबको डॉच करता रहता है। ये होता है बम्बल भी करके इस अटैक का नाम, लेकिन बान घूम के आता है और उस बच्चे पे हमला करता है। तभी इनके बीच की फाइट मस्त खतरनाक चल ही रही होती है कि उतने में यहाँ पे आता है मेलोडस और मेलोडस को देख के ये बच्चा शांति से खड़ा हो जाता है। फिर उसके बाद यहाँ पे एंट्री लेती है हमारी डियान। डियान इस बच्चे को देख के कहती है कि अरे तुम तो King हो, तो अब King ये छोटा बच्चा कैसे बन गया? ये सेम टू सेम शॉक मुझे भी लगा जैसे जैसे बान को लगा हुआ है, क्योंकि बान बोलते पहले तो ये इतना भद्दा मोटा आदमी था, अब ये छोटा बच्चे में कैसे आ गया? तो हमारा मेलोडस कहता है कि इसका रीजन ये है कि शायद से King ने थोड़ा अपना वजन कम कर लिया। आई मीन ब्रो, वजन कम करने से आदमी की उम्र कम नहीं हो जाती भाई, वो छोटा बच्चा नहीं बनता है। ये क्या हो रहा है? उसी वक्त डियान कहती है King तुम्हें मिलकर मुझे कितना अच्छा लगा, मैं तुम्हें कितना याद कर रही थी। ये सुन के हमारा King यहाँ से मुंह बना के निकल लेता है। मीनवाइल यहाँ पे अंदर बान ने सब लोग के लिए खाना बनाया होता है और बान इन लोग का शेफ होता है, वो बहुत अच्छा खाना बनाता है। सब लोग बान का खाना देख के एकदम से शौक होते हैं, बोलते हैं हमें खाना है, हमें खाना है, पिग तक पागल होता है। फिर सब बच्चे लोग बान का खाना खाते हैं, कहते हैं कि तो बहुत टेस्टी है। उसी वक्त बान बोलते हैं मैं तुम्हें खाना फ्री में नहीं दे रहा हूँ, मुझे तुमसे इन्फॉर्मेशन चाहिए, मुझे बताओ कि नेक्रोपोलिस तक कैसे पहुंचे। तो ये बच्चे कहते हैं कि हमें नहीं पता नेक्रोपोलिस तक कैसे पहुंचते हैं। और बान पूछता है कि मुझे ये बताओ कि वो बंदा आखिर कौन था। तो ये लोग कहते हैं हमें नहीं पता कि वो बच्चा कौन था, लेकिन हाँ उसको भी नेक्रोपोलिस में बहुत इंटरेस्ट था। फिर यहाँ पे लोग थोड़ी बहुत बातें करते हैं। ये लोग कहते हैं कि नेक्रोपोलिस जो जगह है वो एक ग्रेवयार्ड जैसा है, वहां पे सब मरे हुए लोग रहते हैं, वहां तक पहुंचना बहुत मुश्किल है। अगर तुम्हारे अंदर कोई इच्छा है और तुम किसी मरे हुए इंसान से मिलना चाहते हो तो ही तुम शायद नेक्रोपोलिस तक पहुंच सकते हो। यहाँ पे इनकी बातें बातें चलती रहती है, सब लोग ये सब सुनते हैं और हमारा बान कहता है थैंक यू सो मच, तुमने मुझे अच्छा खासा इन्फॉर्मेशन दे दिया। इसके बाद ये लोग रेडी होते हैं नेक्रोपोलिस जाने के लिए। मीनवाइल यहाँ पे हमारा King उड़ते हुए अपने तकिए को पकड़ता है और कहता है कि आह, मैं मेरी डियान को देख के ऐसा क्यों शर्माया और मैं यहाँ पे क्यों निकल गया, मेरी डियान कितनी क्यूट दिख रही थी, लेकिन यार हमारे सर मेलोडस अभी भी सेम टू सेम वैसे ही दिख रहे हैं, उनमें कुछ चेंजेस नहीं हुए। ऐसा बोल के यहाँ पे हमारा King मस्त मजे से ब्लश कर रहा था। इससे मुझे ये तो समझ कि भाई King को डियान बहुत पसंद है। आई मीन डियान है इतनी क्यूट, वो तो मैं समझ सकता हूँ कि King को वो पसंद क्यों है। मीनवाइल यहाँ पे लोग आगे बढ़ते हैं और बोलते हैं कि अरे यार अब हम लोग कैसे नेक्रोपोलिस तक पहुंचेंगे, कहाँ से हम उसका रास्ता पता लगाएंगे। उस वक्त हमें दिखाते हैं बान का वापस से बैक स्टोरी, जहाँ पे उस छोटी बच्ची से बात कर रहा होता है कि कैसे उन लोग की दोस्ती हो चुकी होती है और बान भी उसके साथ बैठ के इस फाउंटेन ऑफ यूथ को गार्ड कर रहा होता है। तभी ये लोग चलते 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 पहुंचते हैं एक ऐसी जगह पे जहाँ पे हर जगह पे फूल लगे होते हैं। सब लोग यहाँ फूल के पास आते हैं और हमारा पिगी एक फूल को सूंघता है और जैसे वो फूल को सूंघता है वैसे सारे के सारे पेटल उड़ते हैं और ये सब इन लोग को एक घेरे में ले लेते हैं, जो देख के बच्चे कहते हैं कि नहीं यहाँ से भागो, तुम लोग फंस सकते हो। उसी वक्त King भी इनके साथ अंदर आता है और इस सबके सब पेटल इनको गोल घुमा के एक नए वर्ल्ड में लेके जाते हैं, जो कि होता है एक क्रिस्टल वर्ल्ड। और तभी इनको समझता है कि ये लोग कोई ऐसे जगह में नहीं आए, ये लोग आ चुके हैं नेक्रोपोलिस में, जो कि होता है द एरिया ऑफ अनडेड। यहाँ पे घुसने सब लोग कहते हैं किसकी इच्छा की वजह से हम लोग यहाँ पे आए हैं। उसी वक्त इनको दिखता है कि हमारा बान एक लड़की को देख के भाग के जाता है। तो इसका ये मतलब है कि बान शायद इस लड़की को पकड़ने के लिए जा रहा है, क्योंकि इसका ये मतलब भी हो सकता है कि शायद से ये लोग बान के विश की वजह से यहाँ पे पहुंच चुके हैं, क्योंकि बान ही अनडेड है जिसने इस मरी हुई लड़की को मिलने की इच्छा की थी। उसके बाद जैसे यहाँ पे से ये लोग निकलते हैं तो हम लोग को दिखाते हैं कि बच्चे लोग देखते हैं कि यहाँ पे तो ये लोग एक अलग ही वर्ल्ड में घुस चुके हैं, क्योंकि यहाँ पे वो सब गायब हो चुके होते हैं। तभी एक क्यूट लड़की इनके पीछे आती है और बोलती है तुम लोग टेंशन मत लो, ये लोग नेक्रोपोलिस में गए हैं। वेल इसके बाद हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि जो ये वियर्ड सी आंखें बंद करके खड़ी हुई लड़की रहती है वो उन बच्चों को पकड़ती है और उनसे पूछती है कि तुम लोग अब मुझे रास्ता बताओ कि नेक्रोपोलिस में घुसते कैसे हैं। तो ये बच्चे कहते हैं कि हमें नहीं पता कि वहां पे कैसे घुसते हैं। तो वो उनकी बात नहीं सुनती और उनका गला दबा के उनको मारने लगती है। तभी एक बच्चा कहता है कि मैम अगर आपको वहां पे घुसना है तो वहां घुसने का एक ही तरीका है कि आपको खुद को मारना पड़ेगा, क्योंकि नेक्रोपोलिस सिर्फ मरे हुए लोगों की जगह है। तो ये सुन के ये बंदी कहती है अच्छा ऐसी बात है, ठीक है चलो ये, ये भी कर लेंगे, ऐसा बोल के उन बच्चों को छोड़ती है और वहां पे से निकलती है। लेकिन निकलने के पहले वो अपना हाथ उठाती है और खुद के हार्ट को फाड़ देती है। मतलब ये बंदी इतनी पागल है कि ये seven deadly sins के बंदों को मारने के लिए अपने आप को मार दी। आई मीन बहन क्या फायदा हुआ अगर तू उन लोग को नहीं मार पाएगी नेक्रोपोलिस के अंदर तो तू वहां पे हमेशा के लिए फंस जाएगी और तूने खुद की जान दे दी। मतलब बहन I don't know भाई क्या बोलूं मैं इस लड़की को, अभी इसके पास बिल्कुल दिमाग नहीं है, बट लॉयल तो बहुत है ये। वेल मीनवाइल यहाँ पे हमारे हीरोज बान और King को ढूंढ रहे होते हैं, क्योंकि हमें पता है कि हम हमारा बान भागा उस लड़की के पीछे जो कि उसकी पहले वाली गर्लफ्रेंड थी, और King पता नहीं क्यों उसके पीछे भागा, King शायद उसको मारने के लिए निकल रहा था। वेल आगे बढ़ते बढ़ते ये लोग यहाँ वहां बातें करते हैं, कहते हैं कि अगर हम यहाँ पे अकेले पहुंचे तो हमें बहुत डर लगता वगैरह वगैरह। मीनवाइल यहाँ पे King उड़ता रहता है बान के पीछे और बान उसको बोलता है कि ओए छोटे नकली King तू मेरे सामने से निकल। तभी King कहता है कि नहीं नहीं मैं नकली King नहीं हूँ, मैं असली King हूँ, तुम्हें ऐसा क्यों लगता है कि मैं नकली वाला बंदा हूँ? तो वो कहता है कि देखो यार मुझे तुम नकली क्यों लगते हो, क्योंकि मेरा असली जो King था वो मोटा था और बहुत भद्दा सा था। तो ये सुन के नकली King बोलता है ठीक है मैं तुम्हारे पास आऊंगा, और ऐसा जाके वो बान की स्पीड से कैचअप करता है। और फिर वो कहता है कि ओए तू तो ग्रिड वाला सीन है ना, तो तू मेरे को मार के तो दिखा। इसी वक्त ये बंदा हमारे King के ऊपर मल्टीपल अटैक करता है, लेकिन छोटा वाला King उसके सारे अटैक को डॉज करता है। ये देख के हमारा बान कहता है कि ओके तो मैं समझ गया कि तुम असल में असली वाले King हो, तुम्हारा ये हाल कैसे हुआ वो तो मुझे नहीं पता, लेकिन तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो? तो हमारा ये छोटा वाला King कहता है कि मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, जब तुम्हें पता है कि जब हमारे साथ लफड़ा हुआ था और हम लोगों को जब देशद्रोही घोषित किया था, उसके बाद मैं अपने किंगडम को छोड़ के मेरे गांव गया, लेकिन जब मैं मेरे गांव पहुंचा तो मैंने वहां पे क्या देखा कि लिटरली पूरे के पूरे एरिया में आग लग चुकी है और हर एक चीज बंजर हो चुका है। तो अब मैं करता क्या? वेल, ऐसा बात करते करते वो अपने बेड को यूज करता है और उसको एक टेडी बेयर में कन्वर्ट करके हमारे बान के हाथ और पैर को पकड़ लेता है और कहता है कि अब तुम मेरे हाथ में आ चुके हो बान, अब तुम यहां से नहीं निकल सकते। एक चीज और, मुझे पता है कि तुम मर नहीं सकते, तो तुम टेंशन क्यों ले रहे हो? तुमने क्योंकि फाउंटेन ऑफ यूथ का जो वो जूस पिया हुआ है, है ना, और वहां पे जो लड़की को तुमने मारा था वो कोई और नहीं मेरी बहन एलिन थी। ये सुन के बान कहता है कि वो तुम्हारी बहन थी लेकिन उसे मैंने नहीं मारा है। तो ये सुन के King बोलता है कि नहीं नहीं नहीं, मुझे पता है कि तुमने ही मेरी बहन को मारा है और आज मैं मेरी बहन का बदला तुमसे लेके रहूंगा। ये सुन के बान कहता है कि अच्छा तुम तो मुझे मार सकते हो नहीं, तो तुम क्या ही करोगे। तभी King अपने वो बड़े वाले टेडी बेयर को यूज करता है और उसके अंदर से एक स्पीयर निकाल के बान के बॉडी को लिटरली पत्थर की तरह कन्वर्ट करता है और बोलता है कि अब मैं तुम्हें पेट्रीफाई करने वाला हूँ। मीनवाइल हमें वापस ये लोग बान की बैक स्टोरी दिखाते हैं, जहां पे हमें ये मालूम पड़ता है कि बान वो एलिन वाली बंदी के साथ बात करते करते उसके प्यार में पागल हो चुका था। तभी वो उससे कहते हैं क्यों ना तुम और मैं यहाँ से भाग चले और शादी कर लें। ये सुन के वो एलिन वाली बच्ची कहती है मैं यहाँ से नहीं जा सकती, इसका रीजन ये है कि 700 साल पहले मेरा बड़ा भाई मुझे यहाँ पे अकेले छोड़ के निकल चुका है। तुम्हारी बात सुन के मुझे बहुत अच्छा लगा और मैं तुम्हारे साथ भागना चाहती हूँ, लेकिन मैं मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी को नहीं छोड़ सकती क्योंकि मेरा भाई भी यहाँ पे नहीं है और मुझे इस फाउंटेन ऑफ यूथ को बचा के रखना पड़ेगा क्योंकि हमारी फैमिली इसे गार्ड करती है। ये सुन के बान कहता है ठीक है एक काम करता हूँ, मैं जाकर तुम्हारे भाई को ढूंढता हूँ, तब तक तुम यहाँ पे चिल मारो। तो ये सुन के एलिन बोलती ठीक है और वो बान को हग करती, लेकिन अगले ही सेकंड हर एक चीज चेंज होता है क्योंकि यहाँ पे आता है एक रेड डीमन जिसको भी वो फाउंटेन ऑफ यूथ का जूस चाहिए होता है। वो यहाँ पे आके हमारे बान और तो और एलिन के ऊपर ऐसा अटैक करता है कि भाई दोनों बेहोश हो चुके होते हैं। फिर कुछ टाइम के बाद जब बान उठता है तो एलिन उसके बाद जाके कहती है कि बान क्या तुम ठीक हो? तो इस वक्त बान पूछता है कि अरे ये सब क्या हो रहा है? तभी एलिन उसको बताती है कि रेड डीमन ने उनके ऊपर हमला किया है और वो फाउंटेन ऑफ यूथ का जूस पीने के लिए आया है। और इस वक्त रेड डीमन लिटरली यहाँ पे हर एक चीज को जला रहा होता है। तभी वो बंदी कहती है कि ये तो इंपॉसिबल है कि कोई भी हमारे इस ट्री को जला सके और इसको जलाने के लिए सिर्फ तुम्हें परगेटरी के फ्लेम्स ही लगते हैं और वो फ्लेम्स तो यहाँ पे किसी के पास है ही नहीं, क्योंकि हमारी फेरी क्वीन ने उस बंदे को मार दिया जो कि ये फ्लेम को लेके आता है, तो शायद से ये बंदा बच चुका था और ये डीमन फेरी क्वीन से बचे हुए लोगों में से ही एक रहता है। तो ये यहाँ पे पूरे के पूरे ट्री को जला रहा होता है अपने परगेटरी वाले फ्लेम के साथ। लेकिन बान पूछता है क्या तुमने फाउंटेन ऑफ यूथ को बचाया? तो हमारी छोटी सी बच्ची कहती है कि हाँ मैंने उसे बचा के रखा है। और यही मौके का फायदा उठा ये लोग यहाँ से भागने वाले थे, लेकिन बान को थोड़ा सा मस्ती आती है। वो कहता है कि सुनो तुम यहाँ से भागो, मैं मीनवाइल इस बंदे के ऊपर थोड़ा हमला करता हूँ क्योंकि हमें देख नहीं रहा, तो मैं इसकी हड्डी पसली तोड़ दूंगा और उसके बाद हम लोग यहाँ पे से आराम से निकल सकते हैं। ऐसा बोल के बान अपने नंचक्स को बाहर निकालता है और डीमन के ऊपर हमला करता है और अगले ही अटैक में वो डीमन के दिल को बाहर निकालता है। बोलता है क्यों बे मोटे, आखिर तेरा दिल मैंने ले ही लिया ना, भले ही तू एक लड़का है लेकिन फिर भी तेरा दिल मैंने चुरा लिया है। तभी बान की होने वाली गर्लफ्रेंड उससे कहती है कि ब्रो तुझे अक्कल भी तूने क्या किया है, एक डीमन के पास एक से ज्यादा दिल होते हैं, लेकिन अब तक बहुत लेट हो चुका होता है। ये डीमन अपने अगले ही अटैक में बान की हालत खराब कर देता है। वेल इसके बाद यहाँ पे ये वाला बैक स्टोरी खत्म होता है और हमें दिखाते हैं प्रेजेंट टाइम में, जहां पे बान की बॉडी 90% पत्थर जैसी बन चुकी होती है और King कहता है कि आह अब मैं मेरी बहन का बदला तुमसे ले लूंगा। और अगले ही सेकंड बान की पूरी बॉडी पेट्रीफाई हो चुकी होती है, वो लिटरली पत्थर बन के खत्म हो चुका होता है। आई मीन ये अच्छा आइडिया था एक अनकिलेबल इंसान को मारने का। मीनवाइल हमारे हीरोज यहाँ पे आगे बढ़ रहे होते कि तभी उनके सामने वो आंख बंद वाली बंदी आती है और वो बोलती है कि आह आखिर मुझे तुम मिल ही गए मेरे seven deadly sins के बंदे लोग। तो ये पूछते हैं कि तुम यहाँ पे कैसे है? तो हमारी ये आंख बंद वाली बंदी कहती है कैसे आऊंगी, यहाँ पे आने का तरीका ही एक है, खुद को मारना, और मैंने वही किया है। ये सुन के हमारे हीरोज का दिमाग खराब होता है। वो लोग कहते हैं कि बहन तुमने खुद को मारा क्यों? वो कहती है मेरा मिशन एक ही है कि मुझे seven deadly sins के लोगों को मारना है, उसके लिए मैं किसी भी हद तक जा सकती हूँ। ऐसा बोल के वो हमारे हीरोज के ऊपर हमला करना स्टार्ट करती है। मीनवाइल हमारा पिग और तो और प्रिंसेस दोनों यहाँ से निकल लेते हैं और डियान और तो और मेलियोडस दोनों के दोनों खड़े होते हैं इस आंख बंद वाली बंदी से लड़ने के लिए। वेल यहाँ से पिग और प्रिंसेस तो निकल चुके होते हैं, वो लोग अपने रास्ते भाग रहे होते हैं। मीनवाइल यहाँ पे एक फटके से उड़ के आता है हमारा मेलियोडस जो कि बहुत दूर आके गिरता है और उसके ही ऊपर आके गिरती है डियान। लेकिन मेलियोडस उसको उठाता है और हमारी बंद आंख वाली बंदी आगे आती है, कहती है कि तुम लोग बड़े स्ट्रॉन्ग तो दिख रहे हो लेकिन तुम लोग मेरे अटैक को झेल नहीं पा रहे हो। उसके बाद डियान अपना नेक्स्ट मूव यूज करती है और वो जसामीन को एकदम से दलदल बना के इस बंदी को वहां पे डुबा रही होती है, लेकिन ये बंदी कुछ रिएक्ट नहीं करती है और अगले ही सेकंड वो यहाँ पे उड़ के बाहर आती है और बोलती है तुम्हारा अटैक इतना भी पावरफुल नहीं है मेरी बहन। ऐसा बोल के वो इसके ऊपर हमला करने के लिए आती है, लेकिन तभी डियान एक पत्थर तोड़ के इस पे मारती है, लेकिन ये बंदी अपने फेंसिंग वाले स्वॉर्ड से उस पत्थर को तोड़ के नीचे आती है। फिर मेलोडस इसके ऊपर हमला करता है और ये बंदी उसके अटैक को भी रोक देती है और बोलती है मेलोडस तुम्हारा अटैक मुझे देखना है। मेलोडस के ऊपर वो मल्टीपल अटैक करती है, मेलोडस अपना स्वॉर्ड बाहर निकालता है और उसके अटैक को रिफ्लेक्ट करता है। तो ये देख के वो बंदी कहती है ओके तो तुम्हारा पावर ये है कि तुम किसी भी अटैक को फुल काउंटर मार सकते हो, समझ गई मैं। वेल, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि तुम मेरे हर अटैक को रोक भी सकते हो। वेल, इसके बाद मेलोडस और आग बंद वाली बंदी अपना फाइट स्टार्ट करते हैं अच्छा वाला। मीनवाइल यहाँ पे बान पत्थर बन चुका होता है, तो हमारा King अपने स्पीयर को उसके अंदर से बाहर निकालता है और बोलता है कि चलो भाई कम से कम अब तुम यहाँ पे नेक्रोपोलिस में अकेले हमेशा चलते रहोगे। इसके बाद King यहाँ से निकलता है, लेकिन तभी बान के सामने बहुत सारे लाइट आते हैं जो कि देख के King को शौक लगता है। वो बोलता है ये पावर किसकी है, और उसी वक्त हमें ये मालूम पड़ता है कि असल में ये लाइट नहीं होती है, ये होती है सोल हमारी एलिन की, जो यहाँ पे आके हमारे बान को किस करती है। और इस किस के बाद लिटरली बान का पत्थर वाला फॉर्म खत्म होता है और वो वापस से जिंदा होता है, जो देख के हमारे King को शौक लगता है। तभी उसको ये मालूम पड़ता है कि एलिन यहाँ पे आई हुई है। तो बान से एलिन जब बात करे तो King बोलते मेरी बहन, मैं तुम्हारा बड़ा भाई हूँ, मुझसे ही बात करो प्लीज, मुझे माफ कर दो, मैं जानता हूँ कि तुम मुझ पर भड़की हुई हो क्योंकि मैंने तुम्हें सात सौ साल के लिए अकेला छोड़ दिया था। लेकिन यहाँ पे उसकी बहन लिटरली इसको भाव दे ही नहीं रही होती है। हमारा बान बोलता है कि प्लीज एलिन तुम अपने आप को दिखाओ तुम्हारे भाई को, लेकिन एलिन बोलती है कि मैं एक जिंदा इंसान को अपने आप को नहीं दिखा सकती, मैं तुम्हें इसलिए दिखा पा रही हूँ क्योंकि तुम्हारा और मेरा बॉन्ड बहुत ज्यादा डीप है। वेल, इसके बाद एलिन उससे कहती है कि बान अब तुम क्या करोगे, तो बान कहता है कि अब मैं क्या करूंगा, वेल, मैं वही करूंगा जो मैंने तुमसे वादा किया था। जो सुन के एलिन के आंखों में आंसू आते हैं और बान यहाँ से भागना स्टार्ट करता है अपने रास्ते पे। मीनवाइल यहाँ पे King जमीन पे गिर के रोने लगता है। तभी हमें बैक स्टोरी दिखाता है कि असल में क्या हुआ रहता है। जब हमारा बान ने उसका दिल निकाला होता है उस डीमन का, उसी वक्त वो डीमन घूम के एक हमला करता है, जिस हमले की वजह से लिटरली वो डीमन हमारी एलिन का हार्ट फाड़ देता है और इस सीन में एलिन मरने वाली होती है। वेल, अगले ही अटैक में वो बान के ऊपर भी हमला करता है और बान भी नीचे गिर के मर रहा होता है। तभी एलिन फाउंटेन ऑफ यूथ का जूस यूज करती है और बोलती है कि बान तुम इसे पी लो, लेकिन बान कहता है कि नहीं मैं ये नहीं पी सकता, इसे तुम पियो। तो एलिन बोलती है ठीक है, ऐसा बोल के एलिन वो पूरा जूस अपने मुंह में लेती है और वो पीना स्टार्ट करती है, लेकिन पीने के पहले वो बान को किस करती है और सारा का सारा जूस बान के अंदर डाल देती है। आई मीन ब्रफ, लिटरली वो ग्लास कितना बड़ा था, तुम दोनों वो ग्लास में से आधा आधा जूस पी सकते थे और जिंदा रह सकते, लेकिन नहीं, तुमने पूरा जूस बान को पिला दिया और अब तुम मरने वाली हो, ये बात तो सबको पता है। आई मीन बहन थोड़ा दिमाग लगा ली होती तुम दोनों जिंदा रहते। लेकिन इसके बाद हमें दिखाते हैं कि एलिन मरने वाली होती है और बान जिंदा हो चुका होता है। अब बान गुस्से में आता है और वो अपने ननचक्स निकाल के डीमन के ऊपर हमला करना स्टार्ट करता है और बान के सारे के सारे इंजरीज भी हील हो रहे होते हैं। तभी बान हमला करता है डीमन के ऊपर, उसको फाड़ता है। मीनवाइल हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि यहाँ पे King अभी भी अपनी बहन से माफी मांग रहा होता है कि उसने कैसे अपनी बहन को अकेला छोड़ दिया होता है। उसकी बहन कहती है कि King अब मैं तुम्हें दिख रही होंगी, लेकिन मैं तुम्हें माफ कर चुकी हूँ, तुम बस अपना काम पे ध्यान दो और जाओ प्लीज बान की मदद करो। मीनवाइल यहाँ पे हमारे हीरोज अभी भी उस आंख बंद वाली लड़की से लड़ रहे होते हैं, जहाँ पे लोग बहुत बुरी तरीके से मार खा रहे होते हैं। वो बंदी अपने स्वॉर्ड में से मल्टीपल फायर अटैक निकाल रही होती है और एक्सप्लोजन पे एक्सप्लोजन कर रही होती है। तभी बान यहाँ पे आता है और वो इस बंदी के स्वॉर्ड को अपने पास खींच लेता है और कहता है कि आह मेरी प्यारी लड़की तुम आखिर कर ही क्या रही हो। तो वो कहती है कि ओके तो तुम्हारे पास एबिलिटी है स्नैच वाली, मतलब तुम कोई भी चीज को अपने पास खींच सकते हो, है ना। ऐसा बोल के वो हमारे बान के ऊपर एक एक्सप्लोजन वाला अटैक मारती है, जिसकी वजह से बान की पूरी बॉडी डिस्ट्रॉय हो चुकी होती है। लेकिन बान तो लिटरली अनकिलेबल है। वेल इसके बाद वो निकलती है आगे हमारे मेलोडस के ऊपर हमला करने के लिए, लेकिन मेलोडस को वो डॉज करके उसके पीछे से उसके ऊपर हमला करती है ताकि मेलोडस अपना फुल काउंटर उसके ऊपर यूज ना कर सके। वो कहती है कि देखो तुम्हें लगा कि मैं तुम्हारे ऊपर सामने से हमला करूंगा, लेकिन नहीं, मैं तुम्हारे पीछे से हमला की, इसलिए तुम मेरे अटैक्स को भी प्रेडिक्ट नहीं कर सकते। वेल इसके बाद मेलोडस भी डाउन होता है और तो और हमारा बान धीरे धीरे ठीक होने लगता है। मीनवाइल मेलोडस बोलता है कि आह मैं बहुत सॉफ्ट जगह पे गिरा हूं, अब तुम लोग समझ जाओ कि मेलोडस कहां पे गिरा होगा। वेल इसके बाद बान और मेलोडस दोनों दोनों रेडी होते हैं फाइट करने के लिए। मीनवाइल यहाँ पे एलिन अपने भाई King के साथ बात कर रही होती है। वो कहती है कि प्लीज तुम कैसे भी करके बान को बचाओ, वो मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तभी यहाँ पे हमारी पिगी और तो और प्रिंसेस आते हैं। प्रिंसेस और पिगी यहाँ पे आके कहते हैं कि अरे King क्या ये तुम हो?
मैं बहुत खुश हूँ कि तुम यहाँ पे हो। सुनो सुनो सुनो, मुझे तुम्हें बहुत इंपॉर्टेंट बात बोलनी है। इस वक्त डियान और तो और मेलोडस वो लोग लड़ रहे हैं एक होली नाइट के साथ, जो कि उनकी जान के ऊपर बहुत खतरनाक होने वाला है। तो मैं चाहती हूँ कि तुम ये जैसी वो बोलते वैसे King बोलता है कि हाँ हाँ मैं जानता हूँ, तुम चाहती हो कि मैं तुम्हारी मदद करूँ, है ना। लेकिन तभी हमारी प्रिंसेस उसको रोकती है और कहती है कि नहीं नहीं नहीं, मैं चाहती हूँ कि तुम यहाँ से भाग के निकलो और तुम्हारा ये जो स्पीयर है ये तुम मुझे दो, मैं जाके उनसे लड़ती हूँ। जो देख के मुझे बहुत अच्छा लगा। आई मीन लिटरली प्रिंसेस जिसके पास ताकत नहीं है वो यहाँ पे अपनी जान की बाजी लगा के इसकी जान बचा जो कि King है जिसके पास बहुत पावर है। तो King बोलता है कि तुम मेरे स्पीयर को निकाल नहीं पाओगे, लेकिन उसी वक्त हमारी प्रिंसेस और तौर पिगी दोनों के दोनों मिलकर अपनी सारी ताकत से स्पीयर को बाहर खींचते हैं। वो लोग इतना ताकत लगाते हैं कि उनको लगता है कि स्पीयर उनके हाथ से निकल गया, लेकिन नहीं, असल में हमारे King ने अपने पावर से स्पीयर को बाहर निकाला होता है। और फिर King इनको यहाँ पे छोड़ता है और वो स्पीयर लेके आगे निकलता है। मीनवाइल हमें दिखाते हैं कि यहाँ पे हमारा बान, मेलोडस और तो और डियान, इन तीनों की हालत बहुत खराब हो चुकी होती है। लेकिन हाँ, बान तो अपने आप को जिंदा कर सकता है, बट बाकी दो लोग बहुत थक चुके होते हैं। तभी इनके ऊपर ये आंख बंद वाली बंदी वापस से हमला करती है और ये लोग उसके ऊपर मल्टीपल अटैक करके उसको रोकते तो हैं, लेकिन ये लोग रोक नहीं पाते और वो बंदी इन पे मल्टीपल अटैक करती रहती है। फिर वो हमारे बान के गले के अंदर तलवार घुसाती है और बोलती है कि बान तुम बड़े हैंडसम हो, लेकिन तुम्हें अभी मरना पड़ेगा। उसी वक्त King पीछे से आता है अपना स्पीयर लेके और इस बंदी को भोग देता है बान के थ्रू। और फिर King आके बोलता है कि आह, मेरी बहन ने तुम्हें माफ कर दिया लेकिन मैंने नहीं। ऐसा बोल के King बोलता है क्या सब मस्त चल रहा है ना बान। इसके बाद हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि कैसे जब एलिन मर रही होती है तो मरने के पहले उसने बान के हाथ में एक पिंक कलर का लीफ रखा होता है जिसके अंदर एक सीड होता है। वो कहती है कि ये मेरे फैमिली का आखिरी सीड है जो कि हमारे ट्री को बिलोंग करता है, तुम प्लीज इस सीड को लेकर जाओ और किसी अच्छी जगह पे इसे प्लांट कर दो। और इसके साथ साथ एलिन की डेथ हो जाती है। अब इसके आगे क्या होने वाला है मुझे नहीं पता, लेकिन जानने के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें क्योंकि अभी हर एक दिन छोड़ के एक दिन वीडियो आने वाला है और इसका नेक्स्ट पार्ट मैं दो दिन बाद पक्का लेके आऊंगा। तो उसको मिस नहीं करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो और मुझे कमेंट करो कि ये वाला वीडियो कैसा लगा। वेल आज के लिए बस इतना ही। मेरा नाम sasbekt और मैं तुमसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।